Hello, hi, namaste. My name is Ashima Gupta and today we are going to start lecture number 3 of coordination compounds. So last class के अंदर हमने काफ़ी कुछ चीज़ें करी थी। हमने सबसे पहला टॉपिक करा था सम इंपॉर्टेंट टर्म्स। उसके बाद हमने स्टार्ट करा था आपका क्लासिफिकेशन ऑफ लीगेंड्स, जिसमें हमने लीगेंड्स को तीन बेसिस पे क्लासिफाई करा था, चार्ज के बेसिस पर, डेंटिसिटी के बेसिस पर कि कितना कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहे हैं, और लास्ट क्लासिफिकेशन करा था हमने बेटा on the basis of donation of lone pair, sigma donor, sigma donor pi acceptor, pi donor pi acceptor. और हमने टाइप्स ऑफ कॉम्प्लेक्सेस भी करे थे कि कॉम्प्लेक्स पे क्या चार्ज है, उस बेसिस पे कॉम्प्लेक्स तीन तरह का था, पॉजिटिव, नेगेटिव और न्यूट्रल, यानी cationic complex, anionic complex and neutral complexes. और लास्ट में हमने करा था effective atomic number E A N rule. So मैंने आपको दो क्वेश्चंस होमवर्क में दिए थे, मुझे फटाफट से बताओ ऑनेस्टली कि करके आए हो या नहीं करके आए। सो, हम वो दो क्वेश्चंस पहले डिस्कस कर रहे हैं। आई होप आपसे प्रैक्टिस शीट के सारे क्वेश्चंस हो गए होंगे क्योंकि नीचे हिंट्स एंड सोल्यूशन होता ही है, सो, वहाँ से आपको थोड़ा रेफरेंस मिल जाता है, है ना। चलो, सो, आज की क्लास में हम नॉमेनक्लेचर पढ़ेंगे, ठीक है। रूल्स लिखने की ज़रूरत नहीं है, रूल्स एनसीईआरटी में दे रखे हैं, आप रूल्स वहीं पर मार्क कर लेना। रूल्स हमारे सिर्फ समझने के लिए, रूल्स से आपको कोई सवाल नहीं आता है, ये सिर्फ बेसिक है। जैसे ऑर्गेनिक के नॉमेनक्लेचर के लिए हम रूल्स करते हैं, वैसे इनऑर्गेनिक में coordination compounds के नॉमेनक्लेचर के लिए कुछ रूल्स हैं। उससे पहले हम वो दो क्वेश्चंस होमवर्क वाले डिस्कस कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन होमवर्क में जो दिया था आपको, वो दिया था calculate the oxidation state of V. V क्या होता है? Vanadium. In given complex V C O six minus. So हमारे पास ये कॉम्प्लेक्स है V C O six minus, इसमें वेनेडियम का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना था। सो, अगर हम वेनेडियम का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना है तो उसको लेट कर लेते हैं बेटा X प्लस कार्बोनिल। CO कैसा लीगेंड होता है? चार्ज के हिसाब से it is a neutral ligand, charge के हिसाब से बात कर रही हूं मैं, ठीक है। वैसे ये सिग्मा डोनर पाई एक्सेप्टर होता है, पर चार्ज के बेसिस पे ये न्यूट्रल लीगेंड होता है, कोई चार्ज नहीं होता। तो सिक्स इंटू जीरो, एक कार्बोनिल पे सीओ पे जीरो चार्ज है तो छह पे भी जीरो ही होगा, इज इक्वल टू पूरे कॉम्प्लेक्स पर कितना चार्ज है बेटा? माइनस वन। तो यहाँ पर वेनेडियम का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ जाएगा? माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। ये बहुत फ्यू केसेस होते हैं जहां पर मेटल का नेगेटिव ऑक्सीडेशन स्टेट आ रहा होता है, उनमें से एक केस इस कॉम्प्लेक्स का है which is V C O six minus. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया था इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकालने का of the central metal atom और ion in the following. So हम पहले एक बार फॉर्मूला लिख लेते हैं, उसके बाद फटाफट लगाते जाएंगे। तो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या था? Z यानी atomic number of the central metal atom और ion minus oxidation number plus two into coordination number, यही था। Z minus oxidation number plus two into coordination number. पहला वाला कॉम्प्लेक्स है C U N H three whole four two plus, ठीक है। तो यहाँ पर कॉपर का इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकालना है, मैं डायरेक्ट फॉर्मूला लगाऊंगी बेटा। कॉपर का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 29 माइनस ऑक्सीडेशन नंबर, अगर मैं यहाँ पर कॉपर का निकालूं तो कॉपर का ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा या ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगा x plus four into zero is equal to plus two, यानी कॉपर का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ गया? प्लस टू आ जाएगा यहाँ पर। तो Z माइनस ऑक्सीडेशन नंबर यानी 29 में से minus two plus two into coordination number. बेटा एक NH3 एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, चार NH3 चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएंगे, तो इस कॉम्प्लेक्स का कोऑर्डिनेशन नंबर 4 होगा, तो टू इंटू फोर हो गया, 29 माइनस टू ट्वेंटी सेवन प्लस टू फोर ज़ा एट, यहाँ पर आ जाएगा ऐड करके 35। जरूरी नहीं है कि हर जगह आपका नोबल गैस का कॉन्फ़िगरेशन अटेन हो ही रहा हो, और ज़रूरी नहीं है कि इफेक्टिव एटॉमिक नंबर हमेशा 36 आए। कॉम्प्लेक्स बनने के टाइम कोशिश ज़रूर करता है कि नोबल गैस का, नियरेस्ट नोबल गैस का कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर ले, but it is not applicable कि हर कॉम्प्लेक्स में ये हो रहा होगा। तो ये मत सोचना कि हर जगह आंसर 36 ही होगा, तो आप पूरा कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वाले सेकेंड पार्ट में हमें कोबाल्ट का निकालना है, तो ई ए एन निकालते हैं, effective atomic number of cobalt. Atomic number कितना होता है कोबाल्ट का बेटा? 27, 27 नंबर पे आता है। माइनस ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे कोबाल्ट का निकाल लेते हैं, एक्स, एक सी टू ओ फोर पे टू माइनस का चार्ज होता है, ऑक्सलेट कैसा होता है? नेगेटिवली चार्ज, टू माइनस का। 3 पर कितना हो जाएगा? Minus six is equal to minus three, यानी एक्स कितना आ गया? प्लस थ्री आ जाएगा। तो 27 minus three plus two into coordination number. Oxalate ion कैसा होता है? बाइडेंटेड होता है, एक ऑक्सलेट आयन दो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, तो तीन ऑक्सलेट आयन कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएंगे? 6, तो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो जाएगा?
सिक्स हो जाएगा। कोऑर्डिनेशन नंबर हम बेटा आ, वैसे भी बोल सकते हैं कि जो ये नंबर है इनटू डेंटिसिटी, अगर मैं आसान भाषा में बोलूं, this number into denticity. So three into oxalate की डेंटिसिटी कितनी होती है? टू, तो थ्री टू ज़ा कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो गया? सिक्स हो गया। आप ऐसे भी निकाल सकते हो। सो ट्वेंटी सेवन माइनस थ्री कितना हो गया? ट्वेंटी फोर प्लस टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, यहाँ पर इफेक्टिव एटॉमिक नंबर कितना आ गया आपका? थर्टी सिक्स आ गया। चलिए नेक्स्ट है V C O six minus. जो ये थर्ड वाला है और जो फोर्थ वाला है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए यहाँ पर इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकालते हैं वेनेडियम का। मैं यहाँ पर एक बार फॉर्मूला लिखूंगी तुम्हारे लिए क्योंकि यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन अराइज हो जाता है बच्चों को। स्कैंडियम, टाइटेनियम, वनेडियम। वनेडियम कौन से नंबर पे आता है बेटा? Twenty three माइनस ऑक्सीडेशन नंबर यहाँ पर वेनेडियम का हमने पीछे ही निकाला है। वेनेडियम का ऑक्सीडेशन नंबर कितना आ रहा था इस कॉम्प्लेक्स में? माइनस वन। जल्दी बोलो भाई। X plus six into zero is equal to minus one, तो x कितना आया था? माइनस वन। तो ऑक्सीडेशन नंबर हो गया माइनस वन, साइन के साथ रखना है। Z minus oxidation number twenty three minus oxidation number भी माइनस में है तो minus one plus two into एक CO एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, मतलब सिग्मा बॉन्ड एक ही बनाता है, तो छह छह बनाएंगे, तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ट्वेंटी थ्री माइनस माइनस कितना हो जाएगा बेटा? प्लस वन हो जाएगा। मैथ्स है, minus minus plus one, twenty three plus one twenty four plus two six ज़ा ट्वेल्व, यानी यहाँ पे कितना आ जाएगा? थर्टी सिक्स आ जाएगा। इतनी बात क्लियर है? सो यहाँ पर ये वाले साइन में बच्चे बहुत बार गलती कर देते हैं, वो गलती तुमको नहीं करनी है। फोर्थ वाला पार्ट मैं अलग से नेक्स्ट स्क्रीन पे करा रही हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है। तो फोर्थ पार्ट था हमारे पास M N two C O ten. इसका मैं स्ट्रक्चर बना के दिखा रही हूं आपको। दो मैंगनीज है, डिवाइड कर लो बेटा, दो मैंगनीज पे दस कार्बोनिल है तो एक मैंगनीज पे पांच कार्बोनिल जुड़ा होगा, इतना तो हम कॉमन मैथ्स लगा ही सकते हैं। C O C O C O, carbon monoxide, carbon monoxide, C O C O C O C O और सी ओ, और एक मैंगनीज मैंगनीज का बॉन्ड होता है। चलिए, सो यहाँ पर हम एक मैंगनीज का इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकाल रहे, दोनों का नहीं निकाल रहे, एक का ही कैलकुलेट कर रहे, दूसरे का भी वही आएगा। तो यहाँ पे E A N effective atomic number of manganese निकालते हैं। क्या था formula? Z minus oxidation number plus two into coordination number, यही था अपना फॉर्मूला। मैंगनीज का बेटा <clears throat> एटॉमिक नंबर कितना होता है? पच्चीस, ट्वेंटी फाइव माइनस ऑक्सीडेशन नंबर। अगर मैं यहाँ पे मैंगनीज का निकालूं तो टू इंटू एक्स, एक मैंगनीज का एक्स है तो दो का दो एक्स हो जाएगा। सीओ पे जीरो चार्ज होता है तो दस पे भी जीरो होगा, और पूरे कंपाउंड पे भी कोई चार्ज नहीं है, न्यूट्रल ही तो है। तो यहाँ पर two x is equal to zero, यानी एक्स कितना आ जाएगा? जीरो, यानी मैंगनीज का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना होगा? जीरो। तो twenty five minus zero plus two into two into coordination number देखना जरा, इस मैंगनीज के अराउंड कितने कार्बोनिल, कितने कार्बन मोनोऑक्साइड है बेटा? एक, दो, तीन, चार और पांच। पांच ही कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स होंगे, जल्दी बोलो भाई। तो टू इंटू फाइव, यहां तक क्लियर है, ठीक है। ये एक कंट्रीब्यूशन ही तो है कि एक कार्बोनिल एक लोन पेयर दे रहा होता है, यानी दो इलेक्ट्रॉन दे रहा है इसको, मैंगनीज को। तो पांच कार्बोनिल कितने इलेक्ट्रॉन्स दे रहे होंगे? दस दे रहे होंगे ना यार, ऐसा ही तो था। यहाँ पे सीओ इसको अपना लोन पेयर डोनेट कर रहा होगा, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे। तो एक कार्बोनिल दो इलेक्ट्रॉन देता है, दो इलेक्ट्रॉन से एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है, तो पांच कार्बोनिल दस दे रहे होंगे। ये हो गया। अब एक चीज और यहां पर देखनी है कि एक जब मैंगनीज और मैंगनीज का ये बॉन्ड बन रहा है बेटा, एक इलेक्ट्रॉन तो इस मैंगनीज का खुद का था, एक इलेक्ट्रॉन तो इस मैंगनीज का खुद का होगा, क्योंकि मैंगनीज और मैंगनीज के बीच में जो बॉन्ड बन रहा है वो आपको शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से ही बन रहा होगा, मेटल मेटल के बीच का। तो ये एक इलेक्ट्रॉन इसको और इस मैंगनीज से मिला होगा, जल्दी बोलिए भाई। अगर मैंगनीज और मैंगनीज में बॉन्ड है तो दो इलेक्ट्रॉन से एक बॉन्ड बना होगा, एक इलेक्ट्रॉन इस मैंगनीज का खुद का होगा और एक इलेक्ट्रॉन और दूसरे मैंगनीज से मिल रहा होगा। अगर कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है तो ये एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन का होता है, ये एक इलेक्ट्रॉन इस दूसरे कार्बन का होता है, है ना। ऐसे ही मैंगनीज मैंगनीज में जब बॉन्ड बना तो एक इलेक्ट्रॉन इस मैंगनीज का खुद का था, दूसरा इलेक्ट्रॉन इसने इस मैंगनीज से क्या करा है, शेयर करा है। क्योंकि इस मैंगनीज ने एक इलेक्ट्रॉन और साथ वाले मैंगनीज का शेयर करा है तो यहाँ पे प्लस वन और होगा, क्योंकि एक एडिशनल इलेक्ट्रॉन ये और साथ वाले का ले रहा है, ठीक है।
सो अब अगर हम निकालेंगे तो 25 प्लस टू फाइव ज़ा टेन प्लस वन, थर्टी फाइव प्लस वन कितना हो जाएगा बेटा? 36 इफेक्टिव एटॉमिक नंबर यहाँ पर मैंगनीज का आता है। ये जो वन मैंने ऐड करा है वो किसका करा है? This one is added of the electron from manganese manganese bond, ठीक है। ये 10 इलेक्ट्रॉन तो आपके यहाँ से हो जाते हैं, सीओ ने दिया, सीओ ने दिया, सीओ ने दिया, सीओ ने दिया, सीओ ने दिया। एक सीओ दो इलेक्ट्रॉन देता है, पाँच सीओ 10 इलेक्ट्रॉन देते हैं। जो ये एक इलेक्ट्रॉन मैंने और प्लस करा है वो बेटा कौन से बॉन्ड से मिल रहा है? मैंगनीज मैंगनीज के बॉन्ड से। ये तो इसका खुद का था, इसको ये एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन और मिल रहा है जिसकी वजह से यहाँ पे प्लस वन करा है मैंने, ठीक है। सो दोबारा एक बार और समझा रही हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है, नहीं क्लियर हो पाता, कंफ्यूजन हो जाती है। Z माइनस ऑक्सीडेशन नंबर तक तो क्लियर है, 25 माइनस ऑक्सीडेशन नंबर इस कॉम्प्लेक्स में 0 आएगा। Two x plus ten into zero which is zero equal to zero, क्योंकि न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है तो ऑक्सीडेशन नंबर 0 आ गया। टू इंटू कोऑर्डिनेशन नंबर, एक मैंगनीज ने कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बनाया? 1 2 3 4 5, तो टू इंटू फाइव प्लस वन मैंने इलेक्ट्रॉन कहाँ से लिया बेटा? मैंगनीज मैंगनीज के बॉन्ड से। जो मैंगनीज मैंगनीज का बॉन्ड है, इस मैंगनीज ने इस मैंगनीज का एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर रखा है, क्योंकि इसने एक और एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन शेयर कर रखा है तो हम वो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर क्या कर रहे हैं? प्लस कर रहे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर इफेक्टिव एटॉमिक नंबर कितना आ जाएगा आपका? 36। सेम कहानी इस मैंगनीज की भी होगी, उसका इफेक्टिव एटॉमिक नंबर भी कितना आएगा? 36 आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो थर्ड और फोर्थ वाले केसेस हैं ये काफी इंपॉर्टेंट है, इन पर काफी फ्रीक्वेंटली इफेक्टिव एटॉमिक नंबर पे सवाल आता है और ई ए एन का किसी साल में कभी भी आ जाता है क्वेश्चन, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन होता है, आसान सा क्वेश्चन होता है, तो आपका एक न्यूमेरिकल इस पर बन सकता है, ठीक है। चलिए इसी के साथ आज की क्लास का नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं विच इज IUPAC nomenclature, ठीक है। सो मैं ज़्यादा फोकस करूंगी क्वेश्चंस प्रैक्टिस पर, not on the theory part. So rules सिर्फ समझाने के लिए, जिसका मन करे, बहुत मन कर रहा है कि यार मुझे पेन घिसना ही है, कॉपी के पन्नों पे लिखना ही है, जब तक मैं लिखूंगा या नहीं या लिखूंगी नहीं तब तक मुझे सेटिस्फैक्शन नहीं होता, तो वो बच्चे लिख सकते हैं। जिनको लगता है ना जी ना हमें तो लिखने में आलस आता है, वैसे आलस आना नहीं चाहिए, और मैं यही कहूँगी कि लिखो, अच्छी बात है, जितना लिखोगे चीज़ें उतनी और क्लियर होती हैं। बट अगर फिर भी किसी को लग रहा है कि नहीं मुझे नहीं लिखना, तो आप एनसीईआरटी का पेज नंबर मुझे नहीं याद, but it would be in the starting pages of NCERT only, क्योंकि नॉमेनक्लेचर बिल्कुल स्टार्टिंग में ही है, दो तीन पेजेस बाद ही आपको मिल जाएगा, तो ये रूल्स वहीं से हैं, ठीक है। थोड़े बहुत पॉइंट्स मैंने ऐड कर रखे हैं, तो कोई एडिशनल पॉइंट्स वो आप एनसीईआरटी में ही लिख लेना, अदरवाइज अपनी कॉपी में लिखना है तो कॉपी में लिख लेना। चलिए सो IUPAC की अगर फुल फॉर्म आपसे पूछी जाए तो कमेंट बॉक्स में feel free to drop your full form. Let's see कितने लोग सही फुल फॉर्म लिखते हैं, ठीक है। सो, वैसे अगर मैं अब बताऊं तो IUPAC की फुल फॉर्म होती है international union of pure and applied chemistry. जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का नॉमेनक्लेचर है इन्हीं के थ्रू होता है। जो coordination compounds हैं वो भी नॉमेनक्लेचर रूल्स के अकॉर्डिंग होता है। कोई नया एलिमेंट डिस्कवर होता है उसका क्या सिंबल रखना है वो भी IUPAC जो ऑर्गेनाइजेशन है वही डिसाइड करती है, क्योंकि ये जो रूल्स होते हैं ये हर कंट्री, हर मतलब वर्ल्ड वाइड एप्लीकेबल होते हैं। तो जब भी कोई नया इनऑर्गेनिक में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बनता है इसके हिसाब से नाम लिखा जाता है। जब कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड बनता है तो भी उसका नाम लिखा जाता है, ताकि हर जगह एक सिमेट्री रहे, आप कह लो कि सब जगह एक ही चीज एप्लीकेबल हो, इसीलिए रूल्स बनाए गए हैं। सो, पहले जो हम कर रहे हैं रूल्स वो कर रहे हैं कि अगर आपको नाम दे रखा है किसी कंपाउंड का, जैसे ऑर्गेनिक में होता था ना, आपको नाम दे दिया, मान लो मैंने दे दिया ब्यूट टू इन, नाम दे दिया, बोला स्ट्रक्चर बनाओ। तो यहाँ पर भी ऐसे कि अगर आपको नाम दे दिया और बोला कॉम्प्लेक्स का फॉर्मूला लिखो तो कैसे लिखेंगे। और दूसरा तरीका क्या करेंगे, फॉर्मूला दे रखा है, बोल रहा नाम लिखो, तो कैसे लिखेंगे। तो पहले हम कर रहे हैं कि हमें अगर नाम दे रखा है और बोल रहा है फॉर्मूला लिखो कॉम्प्लेक्स का, तो क्या रूल्स लगेंगे। So rules for writing the formulas of mononuclear coordination entities. Mononuclear क्या होता है बेटा, जहां पे कॉम्प्लेक्स स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर एक ही सेंट्रल मेटल एटम होता है, एक से ज्यादा नहीं होता। आपके सिलेबस में मोनोन्यूक्लियर ही है, binuclear polynuclear is not in your syllabus, ठीक है, तो उसका टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो मोनोन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्सेस या मोनोन्यूक्लियर कोऑर्डिनेशन एंटिटीज क्या होती हैं, जिनमें सिंगल सेंट्रल मेटल एटम होता है, एक ही सेंट्रल मेटल एटम होता है, एक से ज्यादा नहीं होता। स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर एक ही सेंट्रल मेटल एटम होगा, एक से ज्यादा आपके सिलेबस में नहीं है। तो उस कॉम्प्लेक्स को हम क्या बोलते हैं, mononuclear coordination complexes, coordination entities. तो जब हम फॉर्मूला लिखते हैं तो हम कैसे करते हैं, मैं आपको कोई एग्जाम्पल से ही समझाती हूँ, ठीक है। अभी हमें मान लो ये नाम दे रखा है, हमें दे रखा है हेक्सामीन कोबाल्ट थर्ड क्लोराइड, ये कोई नाम दे रखा है, बोल रहा है फॉर्मूला लिखकर दिखाओ। देखो बेटा, जब भी हमें फॉर्मूला लिखना है, जब भी फॉर्मूला लिखना है, हमेशा केटायन पहले आता है, एनायन बाद में आता है, ये तुम बचपन से सीख रहे हो। अगर मान लो मैंने तुमको दिया, मैं इनऑर्गेनिक के बेसिक बचपन की यादें तुम्हें याद दिलाती हूँ। अगर मान लो आपको ये कोई कंपाउंड दिया एल्यूमिनियम सल्फेट, बोल रहे हैं कि इसका फॉर्मूला लिखकर दिखाओ, तो जब हम फॉर्मूला लिखते हैं तो पहले केटायन आता है फिर एनायन आता है। कुछ एक्सेप्शंस हैं जैसे sodium acetate C H three C O O N A, उसमें केटायन बाद में आता है, वो अलग चीज़ें हैं। बट हम नॉर्मली अगर बात करें तो एल्यूमिनियम आयन हुआ A L three plus charge के साथ केटायन, सल्फेट आयन हुआ S O four two minus. फिर हम क्या देखते थे, अगर ये वैलेंसी कट रही है तो तो काट दो मिनिमम, मतलब जो भी लोएस्ट नंबर में आप कर सकते हो, है ना। अगर मान लो यहाँ टू होता है यहाँ फोर होता तो मैं कैंसिल करके वन और टू कर सकती हूँ। तो अगर सिंपल रेशियो में कर सकते हो तो तो कर दो। अब थ्री और टू में कोई कॉमन मल्टीपल नहीं है तो ये कटेंगे तो नहीं। उसके बाद क्या करते थे बेटा, वैलेंसी को क्रॉस करते थे। चार्ज का क्रॉस में कोई लेना देना नहीं होता, चार्ज सिर्फ ये बताता है कि ये केटायन है वो एनायन है। क्रॉस करोगे तो Al के नीचे क्या आ जाएगा टू, और SO4 के उधर होल ब्रैकेट लगाएंगे क्योंकि पॉलीएटॉमिक है, एक से ज्यादा एटम है तो ब्रैकेट लगाएंगे, और ये थ्री इधर आ जाएगा और आपका एल्यूमिनियम सल्फेट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, A L two S O four whole thrice. अब कोऑर्डिनेशन में भी बेसिक चीजें तो वही हैं, जब भी आप फॉर्मूला लिखोगे पहले केटायन लिखोगे फिर एनायन। तो नाम में ये वाला पार्ट केटायन होगा, क्लोराइड आपका Cl माइनस होता है, ये तो आपको पता ही होगा, ये एनायन है तो ये बाद में आएगा, ये वाला पार्ट पहले आएगा। यानी Cl माइनस एनायन वाला पार्ट नॉर्मल है तो केटायन वाला पार्ट कॉम्प्लेक्स होगा आपका। अब जब हम कॉम्प्लेक्स को लिखते हैं तो कॉम्प्लेक्स को बेटा किसमें लिस्ट करते थे हम, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर। और जब हम कॉम्प्लेक्स का फॉर्मूला लिखते हैं तो सबसे पहले क्या लिखते हैं, सेंट्रल मेटल एटम या आयन। तो यहां पर सेंट्रल मेटल एटम कौन सा है आपका, कोबाल्ट, तो मैंने कोबाल्ट का सिंबल लिख दिया। हेक्सा अमीन, हेक्सा अमीन, अमीन क्या होता है आपका, NH3, ठीक है। हेक्सा का मतलब क्या है बेटा, अमीन कितनी बार आया है, छह बार आया है। तो उसके बाद क्या करते हैं हम, लीगेंड्स को प्लेस करते हैं।
अगर लीगेंड के अंदर एक से ज्यादा एटम है, जैसे NH3 में N भी है और H भी है, अगर पॉलीएटॉमिक है तो लीगेंड के अराउंड हम क्या लगाते हैं, पेरेंथेसिस। पेरेंथेसिस का मतलब होता है ब्रैकेट, राउंड ब्रैकेट जो होता है, पेरेंथेसिस लगाया। जितनी बार लीगेंड आ रहा है वो नंबर लिख दो। हेक्सामीन का मतलब क्या है, NH3 कितनी बार आया, 6 बार आया, ठीक है। ये जो थर्ड है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, आपका मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट। क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, जो मेरा ये सेंट्रल मेटल एटम है इसका ऑक्सीडेशन स्टेट। अब ध्यान देना बेटा, कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री कैसे आ सकता है, कब आएगा? एक्स, NH3 पे तो कोई चार्ज नहीं होता, six into zero is equal to, यानी कॉम्प्लेक्स पे बेटा प्लस थ्री का चार्ज होगा, तभी कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ सकता है, थर्ड आ सकता है। खुद ही सोचो ना यार, CO, पहले सेंट्रल मेटल एटम लिखते हैं, फिर लीगेंड्स लिखते हैं। लीगेंड अगर डिफरेंट होते हैं तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखते जाते हैं। अगर लीगेंड में एक से ज्यादा एटम है तो हम क्या ले, उसको किस में रखेंगे, ब्रैकेट में, राउंड ब्रैकेट, पेरेंथेसिस में। उसके बाद नंबर लिखा जितनी बार आया, कॉम्प्लेक्स पार्ट को किसमें एनक्लोज कर दिया मैंने, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर। अब थर्ड क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट। वो कब आएगा, कब आ सकता है, खुद सोचो। जब कॉम्प्लेक्स पे प्लस थ्री का चार्ज होगा, क्योंकि इस पर तो कोई चार्ज नहीं है, तो कोबाल्ट पे प्लस थ्री कब आएगा, जब इस पूरे कॉम्प्लेक्स पे प्लस थ्री का चार्ज होगा, ठीक है। उसके बाद आया आपका Cl माइनस। फॉर्मूला कैसे लिखोगे बेटा, कॉम्प्लेक्स केटायन एनायन आ गया, ये वाली सिचुएशन आ गई मेरे पास। फाइनल फॉर्मूला कैसे लिखूंगी, वैलेंसी को क्रॉस करके, तो वैलेंसी को क्रॉस कर दो, इस थ्री को इधर ले जाओ, इस वन को इधर ले जाओ। फाइनल फॉर्मूला क्या आ जाएगा, C O N H three whole six के इधर, सॉरी थ्री इधर जाएगा, वन इधर आएगा, ये आ जाएगा सी एल थ्री। जल्दी बोलो भाई, चार्ज दिखाने की जरूरत नहीं होती, वो पता होता है कि ये केटायन है, बाद वाला एनायन है, ठीक है। ये थ्री इधर आया, ये वन इधर आया, तो वन दिखाने की जरूरत नहीं है, कुछ नहीं है तो वन है, सी एल थ्री। तो ये आपका इस कॉम्प्लेक्स का क्या हो गया, फॉर्मूला हो गया। अब एक बार फटाफट से रूल्स देख लेते हैं कि रूल्स क्या-क्या थे। वैसे तो समझा ही दिया, बाकी और क्वेश्चंस करते जाएंगे, चीजें क्लियर होती जाएंगी, ठीक है। चलो सो फटाफट से रूल्स देखते हैं। पहला रूल क्या बोल रहा है बेटा, जब भी आप फॉर्मूला लिखेंगे सेंट्रल एटम सबसे पहले लिस्ट होता है, सबसे पहले लिस्ट होता है, ठीक है।
अगर कॉम्प्लेक्स का पार्ट लिख रहे हो तो उसमें सेंट्रल एटम सबसे पहले लिस्ट होता है, फिर लीगेंड्स लिस्ट होते हैं कौन से ऑर्डर में, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। जैसे आपके पास काफी सारे लीगेंड्स हैं, अमीन है और आपके पास कार्बोनिल है, सीओ है, तो पहले अमीन आएगा ए से, फिर कार्बोनिल आएगा सी से। तो देखना पड़ता है कि लीगेंड कौन सा आ रहा है उस हिसाब से, ठीक है। लीगेंड की प्लेसमेंट चार्ज पे डिपेंड नहीं करती है। The placement of a ligand in the list does not depend on its charge. जब हम लीगेंड को प्लेस करते हैं ब्रैकेट के अंदर, अगर एक से ज्यादा लीगेंड होता है डिफरेंट तरीके का, तो चार्ज के बेसिस पे नहीं करते हम लीगेंड को कैसे। जैसे हम, आपको याद होगा ऑर्गेनिक में भी जब नाम लिखते थे तो हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर के हिसाब से लिखते थे, तो यहाँ पे भी वही चीजें हैं। जब आप लीगेंड को प्लेस कर रहे हो तो भी अल्फाबेटिकल ऑर्डर से करोगे, बाद में देखेंगे जब नाम भी लिखते हैं तो भी कैसे लिखते हैं, अल्फाबेटिकल ऑर्डर के हिसाब से ही लिखते हैं। इसके अलावा थर्ड पॉइंट इंपॉर्टेंट है, polydentate ligands are also listed alphabetically. Polydentate क्या आते हैं बेटा, जिनकी डेंटिसिटी टू से ज्यादा थी। अगर पॉलीडेंटेड लीगेंड्स है उनको भी हम कैसे लिखते हैं, अल्फाबेटिकली ऑर्डर में ही प्लेस करते हैं। हाँ, इस पॉइंट पर ध्यान देना है, अगर हम किसी लीगेंड की एब्रीविएशन यूज कर रहे हैं, शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहे हैं, जैसे कि मान लो इथाइलिन डायमीन की एब्रीविएशन क्या है, ई एन, और मान लो ऑक्सलेटो, ऑक्सलेटो के एब्रीविएशन क्या होती है, ओ एक्स। तो अगर आपके पास एब्रीविएशन वाली हम यूज कर रहे हैं लीगेंड्स, क्योंकि हम पूरा पूरा नाम नहीं लिखते इथाइलिन डायमीन ना, वी राइट ई एन, फॉर्मूले में हम सीधा ई एन लिखते हैं, क्योंकि इतना लंबा चीज आप फॉर्मूले में थोड़ा ना लिखोगे। फॉर्मूला का मतलब ही यही है कि शॉर्ट हैंड रिप्रेजेंटेशन है, शॉर्ट में रिप्रेजेंट कर दिया। तो जब हम लीगेंड की एब्रीविएशंस यूज करते हैं, जिन लीगेंड्स का बहुत बड़ा नाम होता है, जैसे ethylene diamine tetraacetate ion E D T A four minus, तो हम शॉर्ट में ई डी टी ए ही लिखते हैं, पूरा पूरा नाम थोड़ा ना लिखूंगी मैं जब मैं फॉर्मूला लिख रही हूँ। सो, अगर आप लीगेंड के एब्रीविएशन यूज कर रहे हो, जिनका नाम बहुत बड़ा होता है, उनको हम शॉर्ट में लिखते हैं, तो अगेन लीगेंड के एब्रीविएशन का फर्स्ट अल्फाबेट देखना है। मान लो किसी कॉम्प्लेक्स में इथाइलिन डायमीन भी आ रहा है और ऑक्सलेटो भी आ रहा है, तो उस टाइम पर बेटा आप अल्फाबेटिकली प्लेस करोगे। ई एन का ई पहले आ रहा है, ओ एक्स का ओ बाद में आ रहा है, तो पहले इथाइलिन डायमीन को लिखोगे, फिर ऑक्सलेटो को प्लेस करोगे, ठीक है। सो एब्रीविएटेड लीगेंड्स के अंदर भी फर्स्ट लेटर एब्रीविएशन का यूज होता है पोजीशन डिटरमिन करने के लिए, जिसका अल्फाबेट पहले आ रहा है उसको पहले प्लेस करोगे।
नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि भाई अगर आपका जो फॉर्मूला है पूरे कोऑर्डिनेशन एंटिटी का, चाहे वो चार्ज हो या ना हो, वो किसमें एनक्लोज होता है? स्क्वायर ब्रैकेट में। ये तो अंडरस्टूड है बेटा। जो आपका कोऑर्डिनेशन एंटिटी या कोऑर्डिनेशन स्फीयर होता है वो किसमें एनक्लोज होता है? स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर। इसके अलावा अगर लीगेंड्स पॉलीएटॉमिक है, लीगेंड्स अगर पॉलीएटॉमिक है तो उनको हम किसमें एनक्लोज करते हैं? पेरेंथेसिस में, इस तरह से, ठीक है। जैसे कि पॉलीएटॉमिक में NH3 ब्रैकेट में लिखोगे, H2O ब्रैकेट में लिखोगे, पर अगर Cl है तो इसमें ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि Cl एक ही एटम है, ठीक है। यहाँ पे पॉलीएटॉमिक नहीं है, Cl एक ही तो एटम है, तो यहाँ पे ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है। पर अगर लिगेंड पॉलीएटॉमिक है, लिगेंड के अंदर ही खुद में एक से ज्यादा एटम है, तब आप ब्रैकेट लगाओगे। इसके अलावा वो कह रहा है अगर आप एब्रीविएशन यूज कर रहे हो, जैसे इथाइलिन डायमीन ब्रैकेट में लिखोगे, ऑक्सलेटो ब्रैकेट में लिखोगे, EDTA ब्रैकेट में लिखोगे, तब एब्रीविएशंस को भी आप किसमें एनक्लोज करते हो? पेरेंथेसिस में एनक्लोज करते हैं, ठीक है। उसके बाद कोई भी स्पेस नहीं आना चाहिए जब आप फॉर्मूला लिखते हो लीगेंड्स और, अ, सेंट्रल मेटल एटम में। तो जब हम फॉर्मूला लिखते हैं एकदम चिपका चिपका के लिखना है, सेंट्रल मेटल एटम लीगेंड्स बिल्कुल चिपका के रखना है, कोई स्पेस कोई गैप नहीं देना, ठीक है। विद इन कोऑर्डिनेशन स्फीयर, यानी जो कोऑर्डिनेशन एंटिटी होती थी इसमें सेंट्रल मेटल एटम आता था और लीगेंड्स आते थे, इनके बीच में कोई खाली जगह आपको नहीं छोड़नी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि जो भी आपके कॉम्प्लेक्स पे चार्ज होता है उसको बैलेंस करने के लिए काउंटर आयन होता है, है ना, काउंटर आयन तो होता ही है। जैसे मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल दिया था तो ये C L minus counter ion था, किसी और में कुछ और हो सकता है। तो जो भी आपका कॉम्प्लेक्स पे चार्ज होता है, है ना, वो चार्ज हम कैसे इंडिकेट करते हैं बेटा? आउटसाइड दी स्क्वायर ब्रैकेट, ऊपर में राइट हैंड साइड में सुपरस्क्रिप्ट में, सुपरस्क्रिप्ट समझ आता है ऊपर, सबस्क्रिप्ट होता है नीचे। तो राइट में सुपरस्क्रिप्ट में चार्ज लिख देते हैं, कॉम्प्लेक्स पे थ्री माइनस है, थ्री प्लस है, टू माइनस है, टू प्लस है, वो सारा स्क्वायर ब्रैकेट के इधर राइट में सुपरस्क्रिप्ट में एन प्लस माइनस जो भी चार्ज है, और हो सकता है चार्ज जीरो भी हो, जीरो है तो दिखाने की जरूरत नहीं है, अंडरस्टूड है, न्यूट्रल होगा, ठीक है, कोई चार्ज नहीं होगा। बट अगर चार्ज प्रेजेंट है तो साइन के साथ राइट में लिख दो। और लास्ट पॉइंट है कि केटायन और एनायन का चार्ज एक दूसरे से हमेशा बैलेंस होना चाहिए। जितना केटायन पे चार्ज है उतना ही एनायन चार्ज को बैलेंस करने चाहिए, और वैलेंसी या चार्ज को क्रॉस करके फाइनल फॉर्मूला लिखना होता है, जैसे कि हमने यहाँ पे करा था। अब अगर आप यहाँ पर देखोगे इस कॉम्प्लेक्स में, तो यहाँ पर बेटा कॉम्प्लेक्स पे थ्री प्लस का चार्ज था। अगर मैं इसको तोड़ूँगी तो ये इसी में टूटेगा ना, C O N H three whole six three plus, और क्योंकि यहाँ पे तीन सी एल आए थे तो थ्री क्लोराइड आयन, तो कॉम्प्लेक्स के थ्री प्लस को चार्ज को बैलेंस करने के लिए आपके पास कितने क्लोराइड आयन है, तीन क्लोराइड आयन, वन माइनस टू माइनस थ्री माइनस, तो three negative will balance the three positive. इतनी बात क्लियर है। अगर यहीं पे मैं तुमसे टोटल आयंस पूछूं तो यहाँ पर टोटल आयंस कितने प्रोड्यूस होंगे, एक केटायन तीन अनायन, टोटल आयंस कितने हो जाएंगे यहाँ पर, चार हो जाएंगे। तो ऐसे हम फॉर्मूला लिखते हैं। फॉर्मूले के अभी हम सिर्फ क्वेश्चंस प्रैक्टिस ही करेंगे आज की क्लास में, और कुछ नहीं करना हमको। अब फटाफट से रूल्स कर लेते हैं बेटा, जब आपको नाम लिखना होता है, ठीक है। अब जब नाम लिखना होता है तो थोड़ी सी कहानी उल्टी है, थोड़ी सी कहानी उल्टी होती है, ऑपोजिट होती है। देखो नाम जब लिखना है, नाम में अगेन नाम तो फिर से केटायन का पहले लिखोगे, एनायन का बाद में लिखोगे। जैसे magnesium sulphate, magnesium carbonate, sodium oxalate, cation का पहले एनायन का नाम बाद में आता है, है ना। जैसे आप वही बात हो गई, फर्स्ट नेम सेकंड नेम वाला, आपका मेन नेम पहले आता है, सर नेम बाद में आता है। वैसे यहाँ पर केटायन का नाम पहले आएगा, एनायन का नाम बाद में आएगा। ये तो हमेशा की चीज है, ठीक है। So the positive ion is named first followed by the negative ion. पहले केटायन का नाम लिखते हैं फिर एनायन का, ठीक है। अब दोनों में से कोई भी कॉम्प्लेक्स हो सकता है बेटा, या तो मेरा केटायन कॉम्प्लेक्स हो सकता है या फिर हो सकता है मेरा एनायन कॉम्प्लेक्स हो। मैं एक और एग्जांपल देती हूँ आपको फॉर्मूले का ही। चलिए, पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेट थर्ड। अब इसमें एक बार फॉर्मूला देखते हैं कैसे आएगा। पोटेशियम तो मतलब के प्लस हो गया, ये तो मानते हो। तो केटायन नॉर्मल वाला यानी एनायन जो होगा वो कॉम्प्लेक्स होगा। जब हमें कॉम्प्लेक्स का फॉर्मूला लिखना है तो बेटा पहले किसका नाम, अ, किसको लिखते हैं फॉर्मूले में, सेंट्रल मेटल एटम को। फेरेट का मतलब है आयरन होगा। अब ये फेरेट क्यों लिखा है ये मैं अभी बताऊंगी क्योंकि ये रूल्स नाम में आता है। आयरन लिख दिया, सेंट्रल मेटल एटम। अब लीगेंड को प्लेस करेंगे, लीगेंड हेक्सा साइनो, साइनो कौन सा लीगेंड होता है मेरा, C N minus. C N minus का नाम क्या लिखते थे हम, साइनो। साइनो कितनी बार आ रहा है बेटा, छह बार आ रहा है, तो सी एन कितनी बार आ गया, सिक्स टाइम्स आ गया।
थर्ड, ये ब्रैकेट के अंदर जो रोमन न्यूमरल में होता है ये क्या रिप्रेजेंट करता है आपका? सेंट्रल मेटल एटम का ऑक्सीडेशन स्टेट, यानी इस कॉम्प्लेक्स में आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट थर्ड है। खुद मुझे लॉजिकली बताओ ये कब आएगा? आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट मैं एक्स लेट कर रही हूं, एक सी एन पर माइनस वन का चार्ज होता है, छह सी एन पर माइनस सिक्स होगा। मुझे अपनी मैथ्स जितनी भी आती है तुमको वो लगाकर बता दो कि x माइनस सिक्स किसके बराबर करूं कि x प्लस थ्री आ जाए, आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट थर्ड आ जाए। सोचे जरा, ये बेटा माइनस थ्री के ही बराबर होना चाहिए, तभी x किस क्या होगा, माइनस थ्री प्लस सिक्स, और x किसके बराबर आएगा आपके, प्लस थ्री के बराबर आएगा। यानी इस कॉम्प्लेक्स पे कितना चार्ज होना चाहिए, थ्री नेगेटिव का होना चाहिए, तभी x minus six is equal to minus three होगा और आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आएगा, प्लस थ्री, तभी आ पाएगा। अब हम इस सिचुएशन पे पहुंच गए हैं कि मेरे पास केटायन है, मेरे पास एनायन आ गया, क्रॉस कर दो, फॉर्मूला क्या आ जाएगा, K के नीचे आ गया three F E C N six, तो ये आपका क्या हो गया, फॉर्मूला हो गया, ठीक है। So this is the formula of potassium hexacyanoferrate third. Ferrate क्यों लिखा? जब भी कॉम्प्लेक्स पे नेगेटिव चार्ज होता है, ध्यान से सुनना, जब भी कॉम्प्लेक्स पे नेगेटिव चार्ज होता है, सेंट्रल मेटल एटम के नाम के पीछे क्या जोड़ते हैं, एट जोड़ते हैं। फेरेट, निकल से निकलेट, पैलेडियम से पैलेडेट, कॉपर से क्यूपरेट, जिंक से जिंकेट। ये तभी होता है जब कॉम्प्लेक्स पे कैसा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, तब जो सेंट्रल मेटल एटम होता है उसके नाम के पीछे क्या जोड़ते हैं, एट। तो यहाँ पे फेरेट इसीलिए जोड़ा क्योंकि जो कॉम्प्लेक्स है वो नेगेटिव चार्ज है, तब आयरन के नाम में एट जोड़ दिया। आयरन एट नहीं लिखते, लैटिन नेम यूज करते हैं, फेरम से फेरेट, ठीक है। सो यहाँ पर हम क्या कह रहे हैं, जब भी हम कॉम्प्लेक्स पार्ट लिखते हैं, जब भी कॉम्प्लेक्स लिखते हैं, जैसे यहाँ पर ये कॉम्प्लेक्स था या यहाँ पर ये कॉम्प्लेक्स था, केटायन भी हो सकता है कॉम्प्लेक्स, एनायन भी हो सकता है, बट जब भी मैं कॉम्प्लेक्स का नाम लिखूंगी बेटा, मैं पहले किसका नाम लिखूंगी, लीगेंड का। जब फॉर्मूला लिखते हैं तो पहले मेटल लिखते हैं, बट जब नाम लिखते हैं तो पहले नाम किसका आता है, लीगेंड का नाम आता है, ठीक है। So when writing the name of the complex, जब हम कॉम्प्लेक्स पार्ट का नाम लिखते हैं, be it cationic be it anionic, तो हम लीगेंड्स को पहले लिखते हैं, लीगेंड्स का नाम पहले लिखा जाता है इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर, फिर किसका नाम आता है, सेंट्रल मेटल एटम का नाम आता है। तो पहले नाम लिखते टाइम पहले केटायन का लिखा फिर एनायन का लिखा। अगर केटायन कॉम्प्लेक्स है तो आप नाम कॉम्प्लेक्स में भी पहले किसका लिखोगे, लीगेंड का, फिर मेटल का, ठीक है।
अब लीगेंड्स का नाम कैसे पता चलेगा भाई, किस लीगेंड का क्या नाम होगा? तुम्हारे दिमाग में यही आ रहा होगा कि लीगेंड का नाम हमें कैसे पता क्या होगा। सो ligands बेटा चार्ज के बेसिस पे हमने कितने में क्लासिफाई करे थे? तीन, एनायनिक, कैटायनिक और न्यूट्रल। तो अगर आपका लीगेंड एनायनिक होता है, नेगेटिव चार्ज वाला होता है, वो मैंने टेबल दे दी है कौन कौन से नेगेटिव वाले होते हैं। तो एनायनिक लीगेंड, अगर आपके कॉम्प्लेक्स में एनायनिक वाला लीगेंड है तो उसका जब आप नाम लिखोगे तो एंड में क्या जोड़ना होता है? ओ। तो the names of the negative ligands end in O, O पर एंड होते हैं, जैसे F माइनस का नॉर्मली हम फ्लोराइड लिखते हैं, बट coordination compounds में जब ये लीगेंड की तरह है, एनायनिक लीगेंड है, लीगेंड तो पता है ना जो लोन पेयर डोनेट कर रहा था मेटल को कॉम्प्लेक्स के अंदर, तब इसका नाम फ्लोराइड नहीं लिखना, क्या लिखोगे? फ्लोराइडो, या फिर कुछ जगह पे बेटा फ्लोरो भी होता है, तो दोनों ठीक है, फ्लोराइडो या फ्लोरो दोनों ठीक है, ठीक है। Cl माइनस क्लोराइडो या क्लोरो दोनों नाम चलता है, ऑप्शन में देख लेना mcq में क्या है। ब्रोमाइडो या ब्रोमो, ऐसे I माइनस आयोडाइडो या आइडो, ठीक है। N3 पे माइनस अजाइडो, SCN माइनस आपका क्या होता है? थायोसाइनेटो S, और NCS माइनस क्या होता है? थायोसाइनेटो N, जिसको हम आइसोथायोसाइनेटो भी बोलते हैं। बट क्योंकि ये एम्बिडेंटेड लिगेंड होता है, याद है ना एम्बिडेंटेड लिगेंड, तो SCN माइनस में अगर सल्फर के थ्रू है तो मैंने बता दिया भाई थायोसाइनेटो S है, और अगर NCS माइनस में नाइट्रोजन की साइड से जुड़ा है तो मैंने नाम में बताया भाई थायोसाइनेटो N है कि N की साइड से जुड़ा हुआ है। H माइनस होता है हाइड्राइडो, OH माइनस होता है हाइड्रोक्सो, ऑक्सीजन पर टू माइनस वैसे ऑक्साइड होता है, यहाँ पर ऑक्सो, O2 पे टू माइनस वैसे परऑक्साइड होता है, यहाँ पर परऑक्सो, N पर थ्री माइनस, नाइट्रोजन पर जब थ्री नेगेटिव का चार्ज होता है वो होता है नाइट्राइड आयन, यहाँ पर nitrido. H S minus mercapto, S two minus thio, C N minus cyano अगर कार्बन के थ्रू है, और नाइट्रोजन के थ्रू है तो कौन सा हो जाएगा? आइसोसाइनो, ठीक है। ऐसे ही O N O minus nitrito O oxygen के थ्रू, N O two minus में नाइट्रोजन के थ्रू है तो नाइट्राइटो एन। ये वाले आपके कौन से लीगेंड्स है बेटा? दीज आर एम्बीडेंटेट लिगेंड्स हैं। तो एम्बिडेंटेड लिगेंड्स में आपको बताना है, नाम से पता चलना चाहिए कौन सी साइड से जुड़ा है। साइनो कार्बन से होता है, आइसोसाइनो नाइट्रोजन से, नाइट्राइटो ओ ऑक्सीजन के थ्रू, नाइट्राइटो एन नाइट्रोजन के थ्रू, थायोसाइनेटो एस मतलब सल्फर के थ्रू जुड़ा है, थायोसाइनेटो एन मतलब नाइट्रोजन के थ्रू जुड़ा हुआ है। नाम आपका पूरा एड्रेस बताना चाहिए। इसके अलावा कुछ और एनायनिक लिगेंड्स के नाम लिख रही हूं मैं।
CO3 two minus वैसे कार्बोनेट होता है, लिगेंड की तरह है तो कार्बोनेटो, कार्बोनेटो हो जाएगा आपका, ठीक है। ऐसे ही C two O four two minus आपका ऑक्सलेट आयन होता है, नाम लिखोगे तो क्या हो जाता है, ऑक्सलेटो, ऑक्सलेट आयन से ऑक्सलेटो। इसको एब्रीविएशन में हम OX लिखते हैं। चार्ज कितना होता है इस पर, टू नेगेटिव का होता है, ठीक है। अगर आपके पास बेटा EDTA फोर माइनस का है, EDTA पे फोर नेगेटिव का चार्ज था, इसका जब हम नाम लिखते हैं तो हम नाम क्या लिखते हैं, इथाइलिन डायअमीन टेट्रा एसिटेटो। कुछ नहीं है, जो भी एनायनिक लिगेंड है जिन पर नेगेटिव चार्ज होता है उनके नाम के एंड में ओ आ रहा है। इथाइलिन डायमीन टेट्रा एसिटेट से एसिटेटो, ऑक्सलेट से ऑक्सलेटो, कार्बोनेट से कार्बोनेटो। ऐसे ही SO4 two minus सल्फेट से क्या हो जाएगा, सल्फेटो, ठीक है। S2O3 two minus thiosulphate ion होता है, थायोसल्फेट से इसका नाम क्या हो जाएगा आपका, थायोसल्फेटो। कुछ नहीं है, एंड में ओ लगाना है, ठीक है। तो एनायनिक लिगेंड अगर है तो वो किससे एंड होते हैं, anionic ligands ends with O, ends नहीं एंड होगा, दे एंड विद ओ। इनके नाम के एंड में क्या जोड़ना है हमको, ओ लगाना है। कार्बोनेटो, ऑक्सलेटो, हाइड्रोक्सो, फ्लोराइडो या फ्लोरो, क्लोरो, ब्रोमो, आइडो, इस तरह से, ठीक है। अब अगर आपका लिगेंड न्यूट्रल है जिस पर कोई चार्ज नहीं होता तो उनके नाम को हम एज इट इज ही लिखते हैं, उनमें कोई स्पेशल एंडिंग नहीं जोड़ते। जैसे हम वहां पे ओ लगा रहे हैं, यहाँ पे कोई स्पेशल एंडिंग नहीं होती है, ठीक है। NH3 के लिए अमीन, अब यहाँ पे ध्यान देना है बेटा, अमीन में डबल एम लगाना है। अगर तुम सिंगल एम लगाकर आ गए ना नाम में अमीन के, अमीन की बात कर रही हूं मैं खाली, अगर तुम सिंगल एम लगाकर आए तो मुझे ब्लेम मत करना कि नाम गलत क्यों हुआ, वो गलत होगा, पेपर में जो टीचर होगा वो काट देगा, चाहे तुमने पूरा नाम क्यों ना ठीक लिखा हो, पर अगर तुम अमीन की स्पेलिंग गलत लिखा है पूरा नाम गलत है। तो ये याद रखना है, NH3 लिगेंड की तरह जब होता है तो अमीन में डबल एम आता है। H2O के लिए क्या हो जाएगा, एक्वा, पानी के लिए हम एक्वा लिखते हैं, न्यूट्रल है। CO के लिए, कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए क्या होता है आपका, कार्बोनिल। NO के लिए क्या होता है, नाइट्रोसिल। ये सारे न्यूट्रल है, इन पर कोई चार्ज नहीं है। EN भी न्यूट्रल होता है, ये क्या होता है आपका, इथाइलिन डायअमीन। यहाँ पर सिंगल एम आता है, उस वाले अमीन में डबल एम आता है। तो ई एन भी न्यूट्रल लीगेंड है, इथाइलिन डायअमीन। इनके नाम में कोई चेंज नहीं है। N H three A double M I N E. Water के लिए हम क्या लिखते हैं यहाँ पर? एक्वा, जब लीगेंड की तरह होता है। सी ओ के लिए कार्बोनिल, एन ओ के लिए नाइट्रोसिल, ई एन के लिए इथाइलिन डायअमीन। यहाँ पर मैं आयनिक लीगेंड में एक और ऐड कर रही हूँ विच इज जी एल वाई पे माइनस, ये आपका कौन सा होता है? ग्लाइसिनेटो, ठीक है। ग्लाइसिनेटो बेसिकली आपका क्या था? N H two C H two C O O minus, ये ग्लाइसिनेटो का फॉर्मूला होता है। ये भी नेगेटिवली चार्ज लिगेंड होता है तो ग्लाइसिन, अ, ग्लाइसिनेट से ग्लाइसिनेटो हो जाता है। चलिए, इसके अलावा अगर आपके पास बेटा पॉजिटिव लिगेंड्स हैं, मतलब पॉजिटिवली चार्ज वाला लिगेंड है, तो उसके नाम में आप क्या जोड़ते हो? उसके नाम के एंड में ईएम जुड़ता है। ये आपने बचपन में भी पढ़ा है, अ, ज़्यादातर जो मेटल होते हैं उनके नाम के एंड में ईएम होता है। वो मेटल ज़्यादातर केटायंस बनाते हैं, रोडियम है ना, ईएम, ऑस्मियम, इरीडियम, सोडियम, पोटेशियम, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे हाइड्राजीन होता है compound N H two single bond N H two, ये ऑर्गेनिक में पढ़ोगे आगे। So N H two single bond N H two is hydrazine. अगर एक एच प्लस जुड़ता है तो N H two N H three plus, और तब क्या हो जाता है आपका हाइड्राजीनियम। बॉन्डिंग यहाँ से होती है, ये वाला नाइट्रोजन अपना लोन पेयर डोनेट कर देता है। ऐसे ही बेटा अगर एन ओ पर प्लस का चार्ज है, ये कैटायनिक है, तो एनओ न्यूट्रल का नाम नाइट्रोसिल था, एनओ प्लस का नाम क्या हो जाएगा? नाइट्रोसीलियम, नाइट्रोसीलियम, ठीक है। सो एनायनिक लिगेंड के नाम में एंड में ओ, कैटायनिक में ईएम और न्यूट्रल लिगेंड में कोई एंडिंग नहीं होती है। क्या हमें लिगेंड के नाम याद होने चाहिए? एब्सोल्युटली। क्या हमें लिगेंड का चार्ज याद होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। ये जो आपको टेबल बनाकर दिए ये इसीलिए दिए ताकि आपको लिगेंड्स याद हो जाए, उनका क्या नाम यूज करना है वो याद हो जाए, वो प्रैक्टिस के साथ धीरे धीरे याद हो जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट रूल क्या कह रहा है बेटा, लिगेंड जितनी भी बार आया है उसके लिए प्रीफिक्स लगाओ। जैसे आपको याद होगा ऑर्गेनिक में अगर मिथाइल दो बार आ रहा है डाईमिथाइल, तीन बार आ रहा है ट्राईमिथाइल, नंबर बताते थे ना कि कितनी बार, अ, रिपीट हो रहा है। ऐसे ही अगर आपके पास सेम काइंड का लिगेंड सेवरल टाइम्स आया है, जैसे एन एच थ्री पांच बार आया तो पेंटा अमीन, वाटर छह बार आया H two whole six hexa aqua, C O छह बार आया हेक्सा कार्बोनिल, तो कितनी बार आया है उसके लिए हम एक न्यूमेरिकल प्रीफिक्स यूज करते हैं, ठीक है। So use the prefixes di, tri, tetra, di for two, tri for three, te-, uh, tetra for four, penta for five, hexa for six, ताकि आप बता सको कि जो लिगेंड है वो कितनी बार आया है। इतनी चीज क्लियर।
नेक्स्ट रूल क्या कहता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मेरे लीगेंड के नाम में ही न्यूमेरिकल प्रीफिक्स आ रहा है, मेरे लीगेंड के नाम में पहले से ही कोई नंबर का प्रीफिक्स है, ध्यान देना, जैसे इथाइलिन डायमीन में पहले ही बेटा नाम में ही डाई है, पहले ही एक नंबर का प्रीफिक्स है। ऐसे ही ईडीटीए के नाम में क्या होता है, इथाइलिन, ईडीटीए के नाम में दो प्रीफिक्स होते हैं, डाई और टेट्रा। तो अगर किसी लीगेंड के नाम में पहले ही न्यूमेरिकल प्रीफिक्स आ रहा है, पहले ही क्या आ रहा है, लीगेंड के नाम में ही पहले से नंबर छुपा हुआ है, तो उस केस में आप आगे अगर मान लो ई एन तीन बार आया तो मैं ये नहीं लिखूंगी ट्राई इथाइलिन डाई अमीन, नहीं, उस केस में हम अलग प्रीफिक्स यूज करते हैं। दो बार के लिए बिस, तीन बार के लिए ट्रिस, चार बार के लिए टेट्राकिस। ये वो वाला किस नहीं है जो तुम्हारे दिमाग में आया है, नॉर्मल टेट्राकिस सिंगल एस के साथ है, डबल एस मत लगा देना, पता चला भावनाओं में बह गए, ठीक है। बिस, ट्रिस, टेट्राकिस। तो ये आपका क्या बताता है कि अगर आपके लीगेंड के नाम में, ये तभी लगाना है जब लीगेंड के नाम में पहले से न्यूमेरिकल प्रीफिक्स हो। तो अगर इथाइलिन ई एन तीन बार आया किसी कॉम्प्लेक्स में तो मैं लिखूंगी ट्रिस, ब्रैकेट लगाऊंगी, पेरेंथेसिस इथाइलिन डायमीन, कि इथाइलिन डायमीन कितनी बार आया है, तीन बार आया, तो उसके लिए हम ट्रिस लगाएंगे, ट्राई नहीं लगाएंगे। दैट इज क्लियर, बट ये ध्यान देने वाली चीज है। नेक्स्ट है, जो भी सेंट्रल मेटल एटम होता है उसका ऑक्सीडेशन नंबर हम किस में शो करते हैं, रोमन न्यूमरल में, इन ब्रैकेट्स। टू है तो इस तरह से, थ्री, फोर, इस तरह से। तो जब हम पहले लीगेंड का नाम लिखते हैं, फिर सेंट्रल मेटल का नाम लिखते हैं, लीगेंड जितनी बार आया वो प्रीफिक्स में बता दिया, हेक्सासाइनो, हेक्साकार्बोनिल, पेंटामीन, जितनी भी बार आया, फिर मेटल का नाम लिखा। मेटल का नाम लिखने के बाद रोमन न्यूमरल में हम मेटल की क्या लिखते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ था बेटा, कहाँ गया एग्जाम्पल, हेक्सासाइनो, फिर क्या लिखा था, फेरेट, और फिर उसके बाद मेटल का क्या लिखा था, ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है। नेक्स्ट है, अगर आपका कॉम्प्लेक्स पॉजिटिव है या न्यूट्रल है, अगर कॉम्प्लेक्स पॉजिटिवली चार्ज है या न्यूट्रल है, तो सेंट्रल मेटल के नाम में कोई स्पेशल एंडिंग नहीं होती, मेटल का नाम एज इट इज होता है, कोबाल्ट कोबाल्ट ही रहेगा, आयरन आयरन ही रहेगा। पर अभी मैंने पीछे भी बताया था, पर अगर बेटा आपका कॉम्प्लेक्स नेगेटिव आयन है, अगर आपके कॉम्प्लेक्स पर नेगेटिव चार्ज है, तो सेंट्रल एटम के, सेंट्रल मेटल एटम के नाम के एंड में क्या जोड़ना है, एट जोड़ना है, जिंकेट, Ferrate, cuprate, cobaltate, palladate, nickelate, है ना, सब सारे सबके पीछे एट जोड़ना है। पर ये तभी लगाना है जब कॉम्प्लेक्स पर नेगेटिव चार्ज है, तब मेटल के नाम में एट जोड़ोगे। पर अगर कॉम्प्लेक्स पॉजिटिव है या कॉम्प्लेक्स न्यूट्रल है तो कुछ भी नहीं आता। नेक्स्ट है, अगर लीगेंड आपका एम्बिडेंटेड होता है, है ना, क्योंकि कुछ लीगेंड अलग अलग साइड से जुड़ते हैं एम्बिडेंटेड, तो उस केस में आपको बताना है नाम में कि वो लीगेंड कौन सी साइड से जुड़ा है। अगर NO2 है, नाइट्रोजन के थ्रू जुड़ा है, तो आप नाम में नाइट्राइटो एन लिखोगे। पर अगर ऑक्सीजन के थ्रू जुड़ा है तो आप नाम में क्या लिखोगे बेटा, नाइट्राइटो ओ लिखोगे, ठीक है। तो ये सारे रूल्स हैं। बाकी अब क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं, क्वेश्चन स्टार्ट करते करते आपको और क्लैरिटी मिलता जाएगा कि मैं क्या रूल्स की बात कर रही थी, ठीक है। चलिए, सो पहले हम नाम वाले क्वेश्चंस करेंगे, बाद में फॉर्मूले वाले क्वेश्चन करेंगे। कुछ कुछ क्वेश्चन होमवर्क के लिए दूंगी। चलो, हमें नाम लिखना है। नाम का रूल क्या था? पहले केटायन का नाम फिर एनायन का नाम। तो पहले तो मैं केटायन एनायन ही आइडेंटिफाई कर लूं। इसको तोड़ो, किस में टूटेगा बेटा ये? के पे प्लस चार्ज होगा, FeCN6 पर कितना चार्ज होगा? बैक क्रॉस करो, फोर माइनस होगा, तभी क्रॉस करके ये इधर ये इधर, ठीक है। के चार बार आ रहा है, वो आप लिख सकते हो बैलेंस करने के लिए, बट उससे फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। नाम लिखते हैं इसका, पहले केटायन का नाम लिखेंगे। के प्लस के लिए क्या लिखूंगी मैं? के प्लस का नाम क्या होगा बेटा? पोटेशियम होता है ये तो, पोटेशियम, ठीक है। चार बार आया है तो ये मत सोचना टेट्रा पोटेशियम लिख दोगे, ये गलती मत करके आना। अगर मैं आपको ये एग्जाम्पल दिखाऊं, जब आप एल्यूमिनियम सल्फेट का नाम लिखते हो तो आप ये थोड़ा ना लिखते हो डाई एल्यूमिनियम ट्राई सल्फेट, नहीं, ये नंबर क्या बताता है? वैलेंसी तो बता रहा है। तो यहाँ पर हम थोड़ा ना लिखते हैं। अब एल्यूमिनियम सल्फेट अगर टूटेगा तो आपको दो एल्यूमिनियम आयंस मिलेंगे और तीन सल्फेट आयंस मिलेंगे बैलेंस करने के लिए, है ना। एल दो बार आया तो दो एल्यूमिनियम, सल्फेट तीन बार आया तो तीन सल्फेट आयन। बट इसका मतलब ये नहीं है कि मैं नाम में डाई एल्यूमिनियम की दो बार आया तीन बार सल्फेट आया, नहीं, ये नंबर वैलेंसी से आ रहा होता है, इसको हम नाम में रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। तो ऐसे ही यहाँ पर चार पोटेशियम है, वो चार्ज को बैलेंस कर रहा है, बट उसमें आप नाम में नहीं लिखोगे कि टेट्रा पोटेशियम है, नहीं भाई, वो लिखने की जरूरत नहीं है। केटायन का नाम लिख दिया, अब एनायन का नाम लिखेंगे। ये एनायन है, एनायन मेरा कैसा है, कॉम्प्लेक्स है। जब भी कॉम्प्लेक्स का नाम लिखना है तो पहले किसका नाम लिखोगे बेटा, लीगेंड का। यहाँ पे लीगेंड कौन है आपका, सी एन माइनस। जल्दी बोलो यार, सी एन माइनस के लिए हम क्या लिखते हैं, नेगेटिवली चार्ज है तो इसके लिए हम क्या नाम लिखते हैं, साइनो। कितनी बार आ रहा है, छह बार आ रहा है, तो क्या लिखोगे, न्यूमेरिकल प्रीफिक्स लगाओ हेक्सा, स्पेस मत दो नाम में बिल्कुल भी, हेक्सा, हेक्सा नहीं, hexa cyano. So potassium hexa cyano, कि साइनो जो है वो कितनी बार आया, छह बार आया, तो मैंने न्यूमेरिकल प्रीफिक्स लगा दिया हेक्सा, वो भी नॉर्मल वाला लगाया है, हेक्सा साइनो, यहां तक हुआ। अब इसके बाद किसका नाम लिखते हैं, मेटल का नाम। क्योंकि मेरा कॉम्प्लेक्स बेटा नेगेटिवली चार्ज है तो क्या मैं मेटल का नाम आयरन लिखूंगी डायरेक्ट? नहीं, क्योंकि मेरा कॉम्प्लेक्स अगर नेगेटिव चार्ज है, जितना भी नेगेटिव चार्ज है, मेटल, हिंदी में लिख रही हूं, मेटल के नाम में एट लिख दो, मुझे बहुत ज्यादा ठीक है, मेटल के नाम में एट जोड़ दो, लिख दो, ऐड कर दो। तो आयरन नहीं लिखेंगे यहां पर, हम क्या लिखेंगे, ferrate, potassium hexa cyano ferrate, ठीक है। सो जब भी मेटल, सॉरी नॉट मेटल, जब भी कॉम्प्लेक्स नेगेटिवली चार्ज है तो मेटल के नाम में क्या जोड़ना है, एट जोड़ना है, मेटल के नाम में एट लिख दो। तो पोटेशियम हेक्सा साइनोफेरेट। फिर मेटल का बेटा ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना होता है रोमन न्यूमरल में। यहाँ पे मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे, x minus six is equal to minus four, यानी x कितना आ गया प्लस टू, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा हेक्सा साइनो फेरेट टू हो जाएगा, ठीक है। ये इस कंपाउंड का पूरा नाम है पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेट। फेरेट से पता लग गया कॉम्प्लेक्स नेगेटिव चार्ज होगा तभी एट आ रहा है, और मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट टू है, रोमन न्यूमरल में लिखना है। चलिए नेक्स्ट का नाम लिखते हैं। पहले इस कंपाउंड को तोड़ो बेटा, ये किस किस में टूटेगा, पहला वाला केटायन है तो N I N H three whole six, मुझे पता है सी एल पर तो माइनस का चार्ज होता है, यहाँ टू तभी आएगा जब कॉम्प्लेक्स पे कितना चार्ज होगा, टू प्लस, ठीक है। बाकी बैलेंस करने के लिए दो क्लोराइड आयन होंगे, बट उसको नाम में हमें मेंशन करने की जरूरत नहीं है। चलिए नाम लिखते हैं इस कंपाउंड का, पहले बेटा केटायन का नाम लिखते हैं, फिर एनायन का। अब केटायन कॉम्प्लेक्स पार्ट है, कॉम्प्लेक्स का जब नाम लिखना है तो कैसे लिखेंगे? जब भी आप नाम लिख रहे हो पहले केटायन फिर एनायन, फिर देख लो क्या चीज है। केटायन अगर कॉम्प्लेक्स है तो कॉम्प्लेक्स में पहले नाम हम लीगेंड का ही लिखते हैं। NH3 ligand है, NH3 के लिए क्या आता है? अमीन, अमीन न्यूट्रल होता है। छह बार आ रहा है तो हेक्सा लगाओगे, अमीन के आगे प्रीफिक्स लगाएंगे, तो पहले लिखा हेक्सा, फिर क्या लिखा अमीन। ध्यान देना है डबल एम वाला आएगा, सिंगल एम लगा के आ गए तो गलत है। हेक्सा अमीन, ठीक है। फिर हम किसका नाम लिखते हैं बेटा? सेंट्रल मेटल एटम का। यहाँ पे निकल निकल ही रहेगा, क्यों? क्योंकि कॉम्प्लेक्स कैसा चार्ज है? पॉजिटिव। अगर कॉम्प्लेक्स पॉजिटिव है या न्यूट्रल है तो मेटल का नाम एज इट इज रखना है। तो पहले लीगेंड का नाम कॉम्प्लेक्स पार्ट में जब हम लिखते हैं पहले लीगेंड का नाम, फिर मेटल का नाम, फिर ऑक्सीडेशन स्टेट लिखते हैं मेटल का रोमन न्यूमरल में, या ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो मेटल की कितनी आएगी। अब तो तुम मन में निकाल सकते हो बेटा, इतने स्मार्ट हो चुके हो तुम। X plus six into zero equal to plus two, यानी x कितना आ गया? प्लस टू, यानी हेक्सामीन निकल टू रोमन न्यूमरल में लिख दिया। एनायन आपका बेटा Cl माइनस है, दो बार आया उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो सिर्फ चार्ज बैलेंस कर रहा है। Cl माइनस एनायन है, अभी लिगेंड नहीं है, तो आप Cl माइनस का नॉर्मल नाम लिखोगे विच इज क्लोराइड. यहाँ पे क्लोराइडो नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा? क्योंकि Cl माइनस अभी लिगेंड है ही नहीं, वो तो ब्रैकेट से बाहर है, और अगर वो ब्रैकेट से बाहर है तो, तो वो नॉर्मल एनायन है ना। अगर ये Cl माइनस बेटा लिगेंड की तरह काम कर रहा होता, ब्रैकेट के अंदर होता, तो आप क्लोराइडो लिखते या क्लोरो लिखते, बट ये ब्रैकेट के बाहर है, ये अभी लिगेंड नहीं है, ये नॉर्मल आयन है, काउंटर आयन है, तो आप नॉर्मल नाम लिखोगे विच इज क्लोराइड. ठीक है, चलिए तीसरा करते हैं NiCO4। थर्ड क्या है आपका? NiCO4। चलिए यहाँ तो कोई केटायन एनायन है ही नहीं, न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है। अगर कॉम्प्लेक्स न्यूट्रल है पहले लिगेंड का नाम लिखो, चार बार के लिए क्या आ जाएगा? टेट्रा। चार बार कौन आया? CO। CO के लिए क्या लिखते हैं बेटा? कार्बोनिल, तो टेट्रा कार्बोनिल। फिर मेटल का नाम लिखोगे, पहले लिगेंड का नाम, ये कॉम्प्लेक्स है, इसके आगे पीछे कोई केटायन एनायन नहीं है। जब कॉम्प्लेक्स का नाम लिखना है पहले लिगेंड का नाम, चार बार के लिए tetra carbonyl. Central metal atom का नाम निकल, निकल ही रहेगा, क्यों? क्योंकि कॉम्प्लेक्स न्यूट्रल है। कैटायनिक कॉम्प्लेक्स और न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स में नाम में कोई फर्क नहीं आता। फर्क कब आता है? सिर्फ जब कॉम्प्लेक्स कैसा हो, नेगेटिव चार्ज हो। जब कॉम्प्लेक्स कैसा हो, इरेजर से हटाते हैं। जब कॉम्प्लेक्स पे कैसा चार्ज हो, नेगेटिव चार्ज हो, तब मेटल के नाम में एट जोड़ना है, अदरवाइज नहीं जोड़ना। टेट्रा कार्बोनिल निकल, उसके बाद मेटल को ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना है रोमन न्यूमरल में। X plus four into zero equal to zero ही होगा, तो कितना आ जाएगा बेटा, जीरो आ जाएगा। रोमन न्यूमरल में जीरो जीरो ऐसे ही लिखते हैं, ठीक है। चलिए डी वाला देखते हैं, डी वाला कैसे लिखेंगे यार। देखो कॉम्प्लेक्स के आगे पीछे कोई केटायन एनायन नहीं है, ये न्यूट्रल है, तो यहाँ पे मेरे को लोड लेने की तो कोई जरूरत ही नहीं है। अब यहाँ पर दो अलग-अलग तरीके के लीगेंड्स हैं, एक तो Cl माइनस है ना, अगर Cl माइनस लीगेंड है तब हम क्या लिखते हैं बेटा, क्लोरो या फिर क्या लिखते हैं, क्लोराइडो, दोनों सही होता है। इसके अलावा है PPH3, मैं इसका नाम बता रही हूँ, PH होता है फिनाइल बेंजीन, जब सब्स्टिट्यूएंट की तरह एक्ट करती है तो फिनाइल बोलते हैं। तीन बार आया तो ट्राई, इसका नाम होता है ट्राई फिनाइल फॉस्फीन, इसका नाम क्या होता है, ट्राई फिनाइल फॉस्फीन। और PPH3 पे कोई चार्ज नहीं होता, न्यूट्रल होता है और ट्राइफिनाइल फॉस्फीन है, न्यूट्रल लीगेंड है। PPH3 कैसा लीगेंड होता है, न्यूट्रल लीगेंड, तो न्यूट्रल लीगेंड के नाम में कोई एंडिंग नहीं लगती, इट्स अ न्यूट्रल लिगेंड। अब अगर दो अलग-अलग तरीके के लीगेंड्स है बेटा तो नाम अल्फाबेटिकली लिखना होता है। अब अल्फाबेटिकली अगर आप देखोगे तो Cl क्लोरो का C पहले आएगा, ट्राई तो प्रीफिक्स है बट फिर भी अगर मैं देखूं तो ट्राई का T या फिनाइल का P बाद में ही आएगा। तो जब आप नाम लिखोगे लीगेंड्स में तो पहले क्लोरो का नाम आएगा या क्लोराइडो, कुछ भी लिख सकते हो, तुम्हारे ऊपर है। दो बार आया तो डाई क्लोरो या डाई क्लोराइडो, दोनों ठीक है। दो बार आ रहा है तो क्या मैं डाई ट्राइफिनाइल फॉस्फीन लिख दूं? क्या तुम्हारा दिल इस चीज के लिए हाँ कह रहा है कि मैम लिख दो आप, बस आप लिख दो नाम डाई ट्राइफिनाइल फॉस्फीन। क्या ये नाम सही है बेटा? नहीं, मैंने आपको रूल में बताया था अगर नाम में न्यूमेरिकल प्रीफिक्स आ रहा है तो मैं नॉर्मल वाले प्रीफिक्स डाई ट्राई नहीं यूज करूंगी, तब कौन से यूज करेंगे, बिस, ट्रिस। दो बार आ रहा है तो क्या लिखोगे, बिस, फिर पेरेंथेसिस में लिखो इसको ट्राई फिनाइल फॉस्फीन। क्या लिखा? पहले लिखा Cl माइनस के लिए अल्फाबेटिकली, क्योंकि क्लोरो का C पहले आ रहा है और फिनाइल का P बाद में आ रहा है या ट्राई का T बाद में आ रहा है। सो डाइक्लोरो या डाइक्लोराइडो दो बार के लिए। PPH3 ट्राइफिनाइल फॉस्फीन दो बार आ रहा है, बट मैं यहाँ पे डाई दोबारा नहीं लगाऊंगी। क्यों? क्योंकि मेरे लीगेंड के नाम में ही नंबर न्यूमेरिकल प्रीफिक्स आ रहा है। तो अगर न्यूमेरिकल प्रीफिक्स लीगेंड के नाम में है तब हम स्पेशल प्रीफिक्स लगाते हैं, बिस, ट्रिस, इस तरह से। तो बिस ट्राइफिनाइल फॉस्फीन की ट्राइफिनाइल फॉस्फीन बिस मतलब दो बार आया है। उसके बाद मेटल का नाम लिखेंगे। सेंट्रल मेटल का नाम निकल होगा, क्योंकि आपका जो लीगेंड है, सॉरी जो कॉम्प्लेक्स है वो कैसा है, न्यूट्रल है, कॉम्प्लेक्स पे कोई चार्ज नहीं है। और अब निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना है हमें, किसमें, रोमन न्यूमरल में। ऑक्सीडेशन स्टेट निकालें जरा, यहाँ पर कितना आएगा बेटा, X, एक Cl पर माइनस वन, दो Cl पर माइनस टू, PPH3 पे कोई चार्ज नहीं होता तो दो पे भी कोई चार्ज नहीं होगा, इज इक्वल टू कॉम्प्लेक्स पे कोई चार्ज नहीं है, न्यूट्रल है, तो X कितना हो जाएगा, प्लस टू, यानी यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट टू आ जाएगा। ठीक है, तो जब आपका सिर्फ कॉम्प्लेक्स पार्ट है तो लीगेंड का नाम लिखो, क्योंकि डिफरेंट लीगेंड्स थे तो मैंने नाम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखा। क्लोरो का सी पहले आ रहा था, ट्राइफिनाइल फॉस्फीन का टी बाद में आ रहा था, तो पहले क्लोरो का नाम लिखेंगे या क्लोराइडो का। दो बार के लिए डाइक्लोरो या डाइक्लोराइडो भी लिख सकते हो। दो बार के लिए bis triphenyl phosphine, triphenyl phosphine is PPH3, क्योंकि इसके नाम में न्यूमेरिकल प्रीफिक्स है इसीलिए यहाँ पे बिस लगाया, बिस ट्राइफिनाइल फॉस्फीन। फिर मेटल का नाम लिखा निकल, निकल ही रहेगा क्योंकि कॉम्प्लेक्स पे कोई चार्ज नहीं है। और फिर निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालकर रोमन न्यूमरल में लिख दिया। ठीक है, चलिए बहुत सारे पार्ट्स है, करते चलेंगे, घबराना नहीं है, क्लियर होता जाएगा धीरे धीरे। It comes with practice. Organic का नॉमेनक्लेचर कोई एक दिन में थोड़ा ना आता है हमको। नेक्स्ट है M N H two whole six two plus. ठीक है, सिर्फ हमें इसका नाम लिखना है, आगे पीछे कुछ काउंटर आयन तो है नहीं, तो सीधा कॉम्प्लेक्स पार्ट का नाम लिखूंगी। कॉम्प्लेक्स में पहले किसका नाम लिखोगे बेटा, लीगेंड का। H two O neutral ligand है, H2O अगर लीगेंड की तरह होता है तो हम क्या लिखते हैं, एक्वा। छह बार आ रहा है तो क्या हो जाएगा, हेक्सा।
एक्वा। फिर सेंट्रल मेटल एटम का नाम लिखते हैं, मैंगनीज, मैंगनीज ही रहेगा, वाई? क्योंकि कॉम्प्लेक्स पर कैसा चार्ज है बेटा? पॉजिटिव, तो मेटल का नाम एज इट इज रहेगा। सिर्फ नेगेटिव कॉम्प्लेक्स में तुम्हें सोचना पड़ता है, बाकी नहीं सोचना कहीं भी। मैंगनीज, अब मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल दो यार यहाँ पर। मैंगनीज का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगा? X plus six into zero equal to plus two, zero ही रहेगा तो एक्स कितना हो जाएगा? प्लस टू, यानी मैंगनीज का ऑक्सीडेशन स्टेट हो गया टू। और मैंने यहाँ पर बस लिख दिया आयन, नहीं भी लिखोगे चलेगा। आयन इसीलिए लिखा क्योंकि केटायन है इसके आसपास, इसको कोई है नहीं बेचारे को संभालने वाला। तुमने पढ़ा होगा बेटा, अगर आपके पास बचपन में ऐसे लिखा होता था Na प्लस, तो तुम सोडियम थोड़ा ना लिखते थे, तुम क्या लिखते थे? सोडियम आयन, क्योंकि केटायन के नाम में कोई एंडिंग नहीं होती। Mg two plus magnesium ion, barium two plus barium ion. तो इस तरह से हम आयन जोड़ देते हैं अगर कॉम्प्लेक्स केटायन है और उसको बैलेंस करने के लिए कोई काउंटर आयन नहीं है। चलो नेक्स्ट वाला देखो, K two N I E D T A, ठीक है, ये वाला तो अलग पेज पे कराऊंगी, इंपॉर्टेंट है ये बहुत ज्यादा। इसको पहले तोड़ते हैं, के पे प्लस चार्ज होगा यानी N I E D T A, back cross करो, इस पे कितना चार्ज होगा? टू माइनस, बैलेंस करने के लिए टू के प्लस होगा, ठीक है। नाम लिखते समय चले, जब नाम लिखोगे बेटा तो पहले केटायन का फिर एनायन का, तो पहले केटायन का नाम लिख दो, के प्लस का नाम क्या हो गया? पोटेशियम। फिर एनायन का नाम लिखेंगे, एनायन में जब नाम लिखेंगे तो पहले सॉरी मतलब जब एनायन का नाम लिखेंगे तो एनायन आपका कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स में पहले किसका नाम लिखोगे? लीगेंड का। मेरा लीगेंड क्या है? EDTA। EDTA का नाम क्या होता था? EDTA पे कितना चार्ज होता था? फोर माइनस। याद करो इसका नाम क्या होता था? इथाइलिन डाई अमीन, इसमें सिंगल एम वाला ही आता है, डाई अमीन टेट्रा एसिटेटो, है ना। एनायनिक लिगेंड के नाम में ओ जुड़ता है एंड में, तो इथाइलिन डायमीन टेट्रा एसिटेट से क्या हो जाएगा? Tetra acetato. Potassium ethylene diamine tetra acetato. फिर मेटल का नाम लिखो, मेटल का नाम क्या हो जाएगा यहाँ पे? क्या निकल लिख दूं तो चलेगा? जल्दी बोलो भाई, क्योंकि आपका कॉम्प्लेक्स नेगेटिव चार्ज है तो मेटल के नाम में क्या जोड़ दोगे? एट लिख दोगे। तो यहां पर क्या हो जाएगा बेटा? पोटेशियम इथाइलिन डायमीन टेट्राएसिटेटो, कि एनायनिक लिगेंड है उसका नाम लिख दिया। और एक ही बार आया था तो मैंने मोनो नहीं लगाया, अगर कुछ नहीं है तो एक बार तो होगा ही। इथाइलिन डायमीन टेट्राएसिटेटो निकलेट, और आखिरी में निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट रोमन न्यूमरल में लिखना है, वो हमें निकालना पड़ेगा। चलो ऑक्सीडेशन स्टेट निकल का निकालती हूँ एक्स। EDTA पर कितना चार्ज होता है बेटा? Minus four is equal to complex पे कितना चार्ज है? माइनस टू, यानी निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। तो यहां पर आ जाएगा nickelate two, potassium ethylene diamine tetraacetate nickelate two. चलिए जी वाला पार्ट अलग पेज पे करेंगे। PT N H three four P T C L four, star बना देती हूँ, इंपॉर्टेंट है ये वाला, ठीक है। चलिए अब यहां पर देखो यार, इतना तो तुम्हें पता चल गया होगा कि ये केटायन है, ये एनायन है, पहला वाला केटायन, बाद वाला एनायन। ध्यान देने वाली चीज क्या है कि यहाँ पर दोनों पार्ट आपके कैसे यार कॉम्प्लेक्स है, क्या करे, दोनों कॉम्प्लेक्स दे दिया। पहला वाला केटायन है, बाद वाला एनायन है, इतना तो मानते हो तुम। ये प्लस है, ये माइनस है, पर कितना प्लस कितना माइनस, ये प्लस वन माइनस वन हो सकते हैं, ये प्लस टू माइनस टू भी तो हो सकता है बेटा, टू टू तो कैंसिल हो जाएगा। ये प्लस थ्री माइनस थ्री भी हो सकता है, तो भी थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, वन वन ही आएगा, क्रॉस कर दो। ये प्लस फोर माइनस फोर भी हो सकता है। कैसे डिसाइड करूं कि यार कितना चार्ज होगा कॉम्प्लेक्स पर? ये यही तो यहाँ पर समस्या आती है कि हम कैसे डिसाइड करें कि हमारे कॉम्प्लेक्स पर कितना चार्ज आएगा। ये तो पता लगा कि पहला वाला केटायन होगा, बाद वाला एनायन होगा फॉर्मूले में, पर कितना पॉजिटिव कितना नेगेटिव होगा वो कैसे कैलकुलेट करोगे, वो ध्यान से देखो। चलो प्लैटिनम, प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट मैंने क्या लेट कर लिया बेटा, एक्स। एक एन एच थ्री पे जीरो तो चार पे भी जीरो होगा, सबका ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस करती जा रही हूँ। एक्स, एक सी एल पे माइनस वन, चार सी एल पर माइनस फोर, सबका टोटल सम ऑफ वैलेंसी कितना कर दिया, जीरो कर दिया, तो ये तो जीरो ही हो गया। तो x प्लस एक्स हो गया टू एक्स, माइनस फोर उधर गया प्लस फोर, एक्स कितना आ गया, टू आ गया। यानी प्लैटिनम का इस कॉम्प्लेक्स में ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आएगा बेटा, प्लस टू आ रहा है प्लैटिनम का, ठीक है। अब प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू कब आएगा, दोनों जगह पर, जब इस कॉम्प्लेक्स पे प्लस टू का चार्ज होगा और इस कॉम्प्लेक्स पे माइनस टू का चार्ज होगा। कैसे समझना, जब इस कॉम्प्लेक्स पर प्लस टू का चार्ज होगा तो बेटा प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू ही आएगा। बोलो यार, x plus four into zero है तो सारा जीरो है, इक्वल टू प्लस टू, तो x आ गया प्लस टू। और जब इस कॉम्प्लेक्स पर PtCl4 पर माइनस टू का चार्ज है तब प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगा x minus four is equal to minus two, यानी तब भी प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आएगा, प्लस टू। तो मैंने क्या करा, प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लिया, x plus four into zero plus x minus four, एक सी एल पे माइनस वन, चार पे माइनस फोर, और टोटल सम ऑफ वैलेंसी किसके बराबर कर दिया, जीरो के। तो प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ गया, प्लस टू। प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट इस कॉम्प्लेक्स में प्लस टू तब आएगा जब पूरे कॉम्प्लेक्स में प्लस टू का चार्ज होगा, और इस कॉम्प्लेक्स पर जब माइनस टू का चार्ज होगा तब प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आएगा, प्लस टू आएगा। अब तो बस नाम लिखना है, नाम लिखते हैं, चलो नाम लिखो भाई। जब केटायन का नाम लिखेंगे पहले, फिर एनायन का। अब मेरा केटायन भी कॉम्प्लेक्स है, एनायन भी कॉम्प्लेक्स है। जब कॉम्प्लेक्स का नाम लिखते हैं बेटा तो पहले लीगेंड का नाम लिखूंगी। चार बार के लिए टेट्रा और फिर क्या हो गया अमीन, बोलो यार, चार बार के लिए टेट्रा, फिर हो गया अमीन, फिर मेटल का नाम लिखूंगी, प्लैटिनम को प्लैटिनम ही रहने दूंगी क्योंकि कॉम्प्लेक्स पर कैसा चार्ज है, पॉजिटिव, तो मेटल के नाम में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और उसके बाद मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट लिख दूं टू, यहाँ पे प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना था, टू था। तो मैंने केटायन का नाम लिख लिया टेट्रा अमीन प्लैटिनम टू। फिर एनायन का नाम लिखूंगी, एनायन भी कॉम्प्लेक्स है तो कॉम्प्लेक्स में पहले किसका नाम लिखूंगी, लीगेंड का। चार बार के लिए टेट्रा क्लोरो या क्लोराइडो, कुछ भी लिख सकते हो। टेट्रा क्लोरो मेटल का नाम लिखो। अब क्या प्लैटिनम लिखना सही होगा बेटा, क्या कह रहे हो, हाँ या ना? यहां पर प्लैटिनेट हो जाएगा, क्यों? क्योंकि कॉम्प्लेक्स कैसा है, नेगेटिव चार्ज, तो मेटल के नाम के एंड में क्या जुड़ जाएगा, एट। तो टेट्रा क्लोरो या टेट्रा क्लोराइडो प्लैटिनेट, और यहाँ पे प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना था, टू, तो रोमन न्यूमरल में लिख दिया टू। तो इस पूरे कंपाउंड का नाम है टेट्राअमीन प्लैटिनम टू, टेट्रा क्लोरो या टेट्रा क्लोराइडो प्लैटिनेट टू। ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है और होमवर्क में आपको इसी तरह का एक कॉम्प्लेक्स मैं दे रही हूँ, ये होमवर्क में आप खुद ट्राई करेंगे।
ठीक है। N I N H three whole four N I C L four, this is your homework इस वाले क्वेश्चन का। हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ होमवर्क मिलेगा तुमको, ठीक है। चलिए ये वाले तीन क्वेश्चन और करा रही हूं मैं नाम के। एक क्वेश्चन आपको होमवर्क में दूंगी, वो मैं नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कराऊंगी। ऐसे ही फॉर्मूले पे एक क्वेश्चन मैं कराऊंगी, एक क्वेश्चन होमवर्क में दूंगी। कुछ तो तुम भी मेहनत करो। चलिए नेक्स्ट वाले में अगेन नाम लिखना है। देखो भाई इसमें तो डायरेक्ट तोड़ देती हूँ, ये माइनस का है तो ये कॉम्प्लेक्स पे प्लस का चार्ज होगा। पहले केटायन का नाम लिखेंगे। केटायन बेटा मेरा कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स में पहले लीगेंड का नाम। अब लीगेंड देखो अलग अलग है। NH3 न्यूट्रल लीगेंड होता है, इसका नाम क्या लिखते हैं हम, अमीन। और CO3 टू माइनस होता है, इसका नाम क्या लिखेंगे हम, कार्बोनेटो। एनायनिक लीगेंड है, ए पहले आएगा सी बाद में आएगा, तो मैं अमीन का नाम पहले लिखूंगी। पांच बार के लिए क्या हो जाएगा बेटा, पेंटा, NH3 पांच बार आया है तो पेंटा अमीन, ठीक है। पी को कंसिडर मत करना, पी तो सिर्फ न्यूमेरिकल प्रीफिक्स है, लीगेंड के नाम की स्पेलिंग में अल्फाबेट चेक करना है। पेंटा अमीन, CO3 कौन सा लीगेंड है, कार्बोनेटो, एनायनिक लीगेंड है तो कार्बोनेटो, एक ही बार आया तो कार्बोनेटो ही लिखा, मोनो नहीं लगाया मैंने। पेंटाअमीन कार्बोनेटो, लीगेंड्स का नाम लिख दिया, मेटल का नाम लिखो। कोबाल्ट, कोबाल्ट ही रहेगा, काहे, वाई, क्यों, क्योंकि मेटल पर, सॉरी कॉम्प्लेक्स पर कैसा चार्ज है, पॉजिटिव, तो मेटल का नाम एज इट इज रहेगा। अब कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल के लिखो भाई। कोबाल्ट का यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो यार, X five into zero, C O three पर कितना चार्ज होता है, minus two, is equal to पूरे कॉम्प्लेक्स पर कितना चार्ज होगा, प्लस वन, क्योंकि सी एल पर माइनस वन है तो कॉम्प्लेक्स पे प्लस वन होगा। X minus two is equal to plus one, यानी एक्स कितना आ जाएगा बेटा, प्लस थ्री, यानी कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगा थर्ड रोमन न्यूमरल में। फिर एनायन का नाम लिख दो, एनायन का नाम नॉर्मल वाला ही आएगा विच इज क्लोराइड, क्योंकि ये लीगेंड नहीं है, नॉर्मल एनायन है, तो उसका नॉर्मल नाम लिखोगे जो तुम बचपन से पढ़ते आ रहे हो। सिर्फ लीगेंड की तरह जब वो एक्ट कर रहा है तो तुम्हें स्पेशल एंडिंग देनी है ओ, ठीक है। चलिए तो इसका नाम हो गया पेंटाअमीन कार्बोनेटो, कोबाल्ट थर्ड, उसका ऑक्सीडेशन स्टेट कोबाल्ट थर्ड, ये पूरा केटायन का नाम हो गया, फिर एनायन का नाम लिख दिया। नेक्स्ट वाले में मैं आपको दो तरीके से नाम लिखकर दिखाऊंगी, ठीक है, क्योंकि दो पॉसिबिलिटीज हैं यहाँ पर। क्या दो पॉसिबिलिटीज है? मरकरी बेटा दो ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाता है, एक प्लस वन और एक प्लस टू। वैसे तो यहाँ पर आइडियली मरकरी का प्लस टू वाला ही होना चाहिए, क्यों? क्योंकि जो प्लस वन वाला मरकरी होता है वो डाइमेरिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, है ना।
H G plus one जो होता है वो कैसे एग्जिस्ट करता है? इट एग्जिस्ट एज डाइमर, यानी वो एग्जिस्ट करता है H G two two plus. दो मरकरी पे दो प्लस होता है, एक मरकरी पर एक प्लस होता है। तो यहाँ पर जो मरकरी होगा ना वो आपका ये वाला तो मुश्किल है होना, क्योंकि अगर डाइमर वाला मरकरी होता तो यहाँ पर एच जी के नीचे टू होता, ठीक है, समझ रहे हो। यहाँ पर एच जी के नीचे टू होता और फिर टू प्लस का चार्ज, यहाँ पे अगर टू माइनस होता, ये कैंसिल भी हो जाता तो भी यहाँ टू आना चाहिए था। तो यहाँ पर जो मरकरी होगा वो आपका कौन से ऑक्सीडेशन स्टेट वाला होगा? प्लस टू वाला होगा, प्लस वन वाला नहीं होगा। बात समझ आ रही है? मरकरी प्लस वन वाला नॉर्मल एग्जिस्ट नहीं करता, वो कैसे एग्जिस्ट करता है? डाइमर की फॉर्म में, H G two two plus, दो मरकरी पे दो प्लस, एक मरकरी पे वन प्लस का चार्ज होता है। तो अगर यहाँ पे डाइमर वाला मरकरी होता, प्लस वन वाला होता, तो उसको एग्जिस्ट करने के लिए H G two two plus का चार्ज होता कि दो मरकरी पे दो प्लस, एक पर एक प्लस, और कॉम्प्लेक्स पर जितने मर्जी का भी चार्ज होता, अगर टू माइनस भी होता, ये कैंसिल भी हो जाता, तो भी बेटा ये टू तो होना चाहिए था फॉर्मूले में, तो ये वाला तो नहीं होगा। यहाँ पे मरकरी टू प्लस का होगा और कॉम्प्लेक्स पर कितना चार्ज होगा? टू माइनस, तभी ये टू एक दूसरे से टू कैंसिल होगा आपका और क्रॉस होकर वन वन क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। पहले केटायन का नाम फिर एनायन का नाम, तो मरकरी मेरे केटायन का नाम हो गया, मरकरी मरकरी ही रहेगा। एनायन का नाम लिखना है, एनायन का जब नाम लिखोगे तो क्या करोगे भाई? एनायन कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स में पहले लीगेंट का नाम, चार बार आया तो टेट्रा, कौन चार बार आ रहा है? एस सी एन माइनस। अब क्योंकि एस सी एन माइनस दे रखा है यानी सल्फर के थ्रू है, एन सी एस माइनस होता तो नाइट्रोजन के थ्रू, तो ये क्या हो जाएगा, इसका नाम क्या लिखेंगे? थायोसायनेटो एस होता है। तो चार बार के लिए टेट्रा थायो सायनेटो एस, ठीक है। लिगेंड एम्बिडेंटेड है, लिंकेज भी बता दिया कि सल्फर के थ्रू है। फिर सेंट्रल एटम का नाम लिखो, कोबाल्ट नहीं लिख सकती, मेरे हाथ कांप रहे हैं लिखते हुए, क्यों? क्योंकि कॉम्प्लेक्स पर कैसा चार्ज है बेटा? नेगेटिव चार्ज है, तो कोबाल्ट नहीं लिखूंगी, कोबाल्टेट। और आखिरी में मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल के रोमन न्यूमरल में लिख दो। यहाँ जब तुम कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे तो एक्स एक एस सी एन पर माइनस वन, चार पे minus four is equal to minus two, यानी एक्स कितना आ गया? प्लस टू। तो यहाँ पर कोबाल्टेट टू हो जाएगा। मरकरी टेट्राथायोसाइनेटो एस चार बार के लिए टेट्राथायोसाइनेटो एस। कोबाल्टेट एट क्यों? क्योंकि कॉम्प्लेक्स नेगेटिव है, कोबाल्टेट मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट रोमन न्यूमरल में, ठीक है। ये केटायन का नाम हो गया, ये पूरे कॉम्प्लेक्स एनायन का नाम हो गया। क्या कह रहे हो, लास्ट वाला हम खुद ट्राई करना चाहते हैं, है? नेक्स्ट क्वेश्चन पूरा आपका होमवर्क ही है, ये वाला और करवा रही हूं मैं नाम में। चलिए, P T N H three whole two C L N O two, okay जी, ओके जी। अब यहाँ पर देखो अलग अलग लीगेंड्स है, एन एच थ्री होता है अमीन, सी एल होता है क्लोरो, एन ओ टू होता है नाइट्रो, है ना, नाइट्राइटो, एन की तरफ से तो नाइट्राइटो एन। अल्फाबेटिकली ए पहले आएगा, क्लोरो का सी बाद में आएगा, नाइट्राइटो का एन बाद में आएगा। क्योंकि कॉम्प्लेक्स में कोई चार्ज नहीं है तो न्यूट्रल ही है, तो कॉम्प्लेक्स का ही नाम लिखूंगी पहले, लीगेंड का नाम। लीगेंड अलग अलग तरीके के हैं, तो लीगेंड का नाम बेटा कैसे लिखोगे अलग अलग का, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। तो पहले तो मुझे अमीन का नाम लिखना पड़ेगा, ए से आ रहा है, ए, ए वालों की हमेशा ऐसे ही होता है क्लास के अंदर रोल नंबर ए वालों का पहले, मेरा रोल नंबर होता था ए एस से, आशिमा से सेकंड, क्योंकि मेरी क्लास के अंदर एक आकाश नाम का लड़का था तो उसका रोल नंबर वन था, मेरा रोल नंबर टू था। प्रैक्टिकल्स में हमेशा फंसते थे क्योंकि शुरू वालों का प्रैक्टिकल स्टार्टिंग में होता था, पता ही नहीं होता था। बाद के बच्चे तो पूछ लेते थे ना, तुझसे क्या सवाल पूछा, तुझसे क्या सवाल पूछा, हम किससे पूछें। तो शुरू के नाम वाले, रोल नंबर वाले हमेशा फंसते हैं। तो यहाँ पर अमीन फंस रहा है, अमीन का नाम पहले लिखेंगे, दो बार आ रहा है तो डाई अमीन, सी एल एक ही बार आ रहा है तो बेटा क्लोरो या क्लोराइडो लिख देते हैं। चलो यहाँ पर तुम कह रहे हो मैम आप कहीं भी क्लोराइडो नहीं लिख रही हो, क्लोराइडो, एनओ टू नाइट्राइटो, और कौन सी साइड से जुड़ा है, एन से, एनओ टू माइनस नाइट्रोजन से ही जुड़ा है, क्योंकि अगर ओ एन ओ माइनस होता तो नाइट्राइटो ओ होता, है ना। ये देखो जरा, इसीलिए कहा ये टेबल अपने एक ए फोर शीट पे बना लेना सारे लीगेंड्स की जो मैंने लिखे, एनायनिक वाले सारे, न्यूट्रल और केटायनिक, एक जगह लीगेंड्स के नाम लिख लोगे तो तुमको आसानी रहेगा। ये वाला हो गया बेटा नाइट्राइटो एन, एनओ टू माइनस, ये हो गया अपना सी एल माइनस, और आपका अमीन था एन एच थ्री, ठीक है। चलिए, सो डाई अमीन, क्लोराइडो, नाइट्राइटो एन, सबका नाम लिख दिया, जितनी जितनी बार है उतनी उतनी बार लिख दिया। मेटल का नाम प्लैटिनम, प्लैटिनम ही रहेगा, जल्दी से बताओ ऐसा क्यों कि प्लैटिनम प्लैटिनम ही रहेगा, क्योंकि मेटल सॉरी कॉम्प्लेक्स न्यूट्रल है, मेटल का नाम एज इट इज। अब प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट रोमन न्यूमरल में लिखना, वो आखिरी स्टेप है हमारा, क्योंकि यहाँ कोई कैटायन एनायन है ही नहीं, तो सीधा कॉम्प्लेक्स का ही नाम लिखना है। प्लैटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ निकाल के दिखा रही हूँ, X plus two into zero, C L पर माइनस वन, एन ओ टू पर भी माइनस वन का चार्ज होता है, इज इक्वल टू कॉम्प्लेक्स पे कोई चार्ज नहीं है, यानी एक्स कितना आ जाएगा बेटा प्लस टू, यानी एन प्लैटिनम और ऑक्सीडेशन स्टेट कितना हो गया टू। तो di amine chlorido nitrito N platinum two, ठीक है। तो अभी तक होमवर्क में आपका ये वाला पार्ट होमवर्क है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बेटा, this is also your homework. आप इस क्वेश्चन को ट्राई करेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री करके आप मुझे इन चारों पार्ट्स का नाम कमेंट बॉक्स में ड्रॉप करेंगे after the class. Solve these questions, write their names, एक ही मैसेज में लिखना, ये नहीं चार नाम के लिए चार मैसेज या चार कमेंट्स कर रहे हो, ठीक है। क्वेश्चन थ्री, चारों का नाम एक मैसेज में, एक कमेंट में करके ड्रॉप कर देना। आई विल चेक कि किस किस के आंसर सही थे। मैंने औरों के आंसर देखे थे जिन्होंने मोहर सॉल्ट का डिसोसिएशन करा था, टोटल आयंस बताए थे, आई चेक, ओके। सो ये वाले चारों का नाम आपका होमवर्क है, इसको मैं नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कराऊंगी। इसी के साथ फॉर्मूले का एक क्वेश्चन मैं करा रही हूँ, एक क्वेश्चन होमवर्क में दूंगी। डीपीपी में क्वेश्चन थे सारे, आज नॉमेनक्लेचर पे भर भर के क्वेश्चन दिए हैं तुमको मैंने। तो आज तुमको सिर्फ क्लास के बाद क्या करना है, नॉमेनक्लेचर की प्रैक्टिस करनी है, दैट इज इट। कोई थ्योरी नहीं है, कुछ रिवाइज नहीं करना, सिर्फ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। चलिए फॉर्मूला लिखना है, tris ethane one two diamine cobalt third sulphate. चलो जब फॉर्मूला लिखते हैं, देखो सल्फेट मुझे पता है, मेरी इतनी बेसिक नॉलेज कह रही है कि sulphate S O four two minus, ये तो एनायन है, यानी कॉम्प्लेक्स पार्ट केटायन होगा, कितना पॉजिटिव होगा अभी सोचूंगी। जब फॉर्मूला लिखना है तो पहले कौन सा आता है, सेंट्रल मेटल। सेंट्रल मेटल क्या है, cobalt. Tris ethane one two diamine, ये हो गया अपना ई एन, है ना। यहाँ डायमीन में डबल एम लिखा है, उसको इग्नोर करना, सिंगल एम ही होता है, कोई नहीं, ठीक है।
E N, tris का मतलब बेटा ई एन कितनी बार आया है? तीन बार। और तुम समझ गए होगे ट्रिस क्यों आया, क्योंकि नाम में क्या आ रहा है? न्यूमेरिकल प्रीफिक्स आ रहा है, डाई आ रहा है, इसीलिए ट्रिस लगाया। C O E N whole thrice. अब कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट थर्ड है, पर वो थर्ड कब आएगा यार, कब पॉसिबिलिटी है? यहाँ पर कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट कब थर्ड आएगा? X प्लस ई एन पर तो कोई चार्ज नहीं होता, न्यूट्रल लिगेंड होता है, यानी कॉम्प्लेक्स पर कितना चार्ज होना चाहिए? थ्री प्लस का या प्लस थ्री का, तभी कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री तभी पॉसिबल है ना यार। यानी इस पूरे कॉम्प्लेक्स पर कितना चार्ज होगा बेटा? थ्री प्लस का होगा, ये मानते हो? फॉर्मूले में पहले सेंट्रल मेटल लिखा कॉम्प्लेक्स में, फिर लिगेंड लिखा जितनी बार आया। कॉम्प्लेक्स का चार्ज हमें यहाँ पे निकालना पड़ता है, तुम्हें ऑक्सीडेशन स्टेट नाम में दे रखा होता है, थोड़ा दिमाग तुम्हें लगाना है। कैसे लगाना है? कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट थर्ड कब आएगा? लिगेंड का चार्ज तो मुझे पता है, मेटल के ऑक्सीडेशन स्टेट भी पता है, तो थोड़ा हिट एंड ट्रायल लगा लो। X plus three into zero, ये x प्लस थ्री तभी आएगा जब कोबाल्ट, जब कॉम्प्लेक्स पे प्लस थ्री का चार्ज होगा, तभी कोबाल्ट के ऑक्सीडेशन स्टेट थर्ड पॉसिबल है। बस अब वैलेंसी को कर दो cross and cross, criss cross करके फॉर्मूला लिख दो, चार्ज मत लिखना। C O E N whole thrice, ये टू उतार के नीचे लिख दो, और एस ओ फोर के इधर क्या आ जाएगा आपका? होल थ्राइस आ जाएगा। So this is your formula, ठीक है। C O E N whole thrice, square bracket के बाहर two S O four whole thrice हो गया, ठीक है। ये इस कंपाउंड का फॉर्मूला है, बहुत ही बेहतरीन फॉर्मूला आया है। चलें नेक्स्ट वाला है पोटेशियम ट्राईऑक्सलेटो एल्यूमिनेट थर्ड। तुम्हें तो इतना पता है कि पोटेशियम के प्लस है, केटायन है, और अगर एल्यूमिनेट आ रहा है ना, एट आ रहा है, मतलब मेरा कॉम्प्लेक्स एनायन है, तभी नाम में एट जुड़ा हुआ है, ठीक है। देखेंगे कितना नेगेटिव है वो हमें अभी नहीं पता। जब कॉम्प्लेक्स लिखना है तो पहले बेटा सेंट्रल मेटल एटम एल्यूमिनियम है, उससे ही एल्यूमिनेट आ रहा है, तो मैंने लिख दिया एल्यूमिनियम, ठीक है। ऑक्सलेटो के लिए एब्रीविएशन क्या यूज करते हैं? OX, और एब्रीविएशन को हम पेरेंथेसिस में रखते हैं, इसीलिए EN को भी मैंने ब्रैकेट में रखा था। पेरेंथेसिस का मतलब है राउंड ब्रैकेट वाला। ट्राई यानी तीन बार आया तो मैंने तीन बार लिख दिया, ठीक है। एल्यूमिनियम का ऑक्सीडेशन स्टेट थर्ड दे रखा है, वो थर्ड कब आएगा मुझे निकालना पड़ेगा। X एक ऑक्सलेट पर, एक ऑक्सलेट पर कितना चार्ज होता है? टू माइनस का, यानी तीन ऑक्सलेट पर कितना चार्ज होगा बेटा? माइनस सिक्स। क्या बोलते हो, X कब आएगा थर्ड, कब आएगा एल्यूमिनियम का ऑक्सीडेशन स्टेट थ्री? जब यहाँ पे माइनस थ्री का चार्ज होगा तभी ये माइनस छः प्लस छः होगा, और X कितना आएगा?
प्लस थ्री, यानी इस कॉम्प्लेक्स पे कितना चार्ज होगा, माइनस थ्री का चार्ज होगा, है ना, या माइनस थ्री का चार्ज होगा, तभी बेटा एल्यूमिनियम का ऑक्सीडेशन स्टेट थर्ड आ पाएगा। क्रॉस एंड क्रॉस, ये तीन को के के वहां पहुंचा दो, K three A L O X whole three, ये वन इधर आएगा तो कुछ नहीं आएगा। इतनी बात क्लियर है, जल्दी बोल दो यार, ठीक है। नेक्स्ट वाला कर रहे हैं, हेक्सा कार्बोनिल क्रोमियम जीरो, कोई केटायन नहीं है, कोई एनायन नहीं है, मतलब न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है। ब्रैकेट लगा दो, ठीक है, कोई चार्ज तो है नहीं, टेंशन मेरे को लेनी नहीं। पहले सेंट्रल मेटल एटम लिख दिया क्रोमियम, फिर लिगेंड लिखो, कार्बोनिल होता है सीओ, हेक्सा का मतलब कितनी बार आ रहा है, छह बार आ रहा है। कॉम्प्लेक्स पे अपने कोई चार्ज नहीं होगा, क्यों चार्ज नहीं होगा, क्योंकि क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट है जीरो, तो x plus six into zero zero, तभी एक्स कितना आएगा जीरो। तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, C R C O six, ठीक है। तो जो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है, ठीक है, ये आप होमवर्क में क्या करेंगे, ट्राई करेंगे। So this is also your homework, ठीक है। मैं एनसीईआरटी से भी आपको क्वेश्चंस होमवर्क में दे रही हूँ, ठीक है। सो एनसीईआरटी से एक बार देख लेते हैं। हम्म, इस चैप्टर के एनसीईआरटी कहीं तो सेव होगी, ठीक है। इसके अलावा होमवर्क के अंदर आप एनसीईआरटी का एग्जाम्पल 9.2, 9.3, ये सब नॉमेनक्लेचर के क्वेश्चन है। इन टेक्स्ट का बेटा 9.1, 9.2 और बैक एक्सरसाइज का, ठीक है, 9.5, 9.6 एंड 9.7, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस आप ट्राई करके आएंगे। ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके किस पर बेस्ड हैं, ये सारे आपके क्वेश्चंस बेस्ड है ऑन IUPAC nomenclature, ठीक है। ये सब आपका नॉमेनक्लेचर पर बेस्ड है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस ट्राई करके आने हैं। एक सेकंड, ये सारे क्वेश्चंस करने हैं। इसके अलावा होमवर्क के अंदर आपको बता ही दिया है मैंने, ये क्वेश्चन होमवर्क है, ये क्वेश्चन होमवर्क है और आपका एक ये वाला पार्ट होमवर्क है, ठीक है। सो पहले ये वाला पार्ट, उसके बाद ये वाला क्वेश्चन, बार बार बोल रही हूँ, ये वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चंस। इतना अगर तुमने कर लिया, ठीक है, तो तुम सिर्फ पेपर के अंदर मुझको दुआएं दोगे और कुछ नहीं करोगे कि thank you so much ma'am, आपने नॉमेनक्लेचर इतने अच्छे से करा दिया। और मुझे बहुत खुशी होगी कि तुम लोग नॉमेनक्लेचर के क्वेश्चन सारे के सारे ठीक करके आ रहे हो। सो नॉमेनक्लेचर बेटा पेपर में आता ही आता है, मैं झूठ नहीं बोलूँगी आपको, हर प्रीवियस ईयर में, हर मैक्सिमम प्रीवियस ईयर में आपको नॉमेनक्लेचर से coordination compounds के सवाल मिलता ही मिलता है। और ये इतना इजी और इतना स्कोरिंग है कि आपको फ्री के चार नंबर दे देगा आपके NEET के पेपर में, और स्कूल में भी आता ही है। तो अगर मुझे पता है कि इस पोर्शन से क्वेश्चन आना ही आना है, बेटर है प्रैक्टिस करें, क्योंकि इसमें याद करने वाली चीज़ें ऐसी कुछ नहीं है। आप जितना प्रैक्टिस करते जाओगे आपका उतना कॉन्फिडेंस हो जाएगा, उतना कॉन्फिडेंस बढ़ेगा एंड उतना ही कमांड आ जाता है आपको सब्जेक्ट पर, चैप्टर पर। तो नॉमेनक्लेचर के जितने क्वेश्चंस मैंने कराए हैं वो तो करने ही हैं, जो होमवर्क दिया है वो भी करने हैं। पहले एनसीईआरटी के ये वाले क्वेश्चंस करो, जब आपको लगे कि हाँ जी हमें बहुत अच्छे से नॉमेनक्लेचर आ गया है, उसके बाद तो यार प्रैक्टिस की कोई लिमिट नहीं होती, तुम्हारे पास जो सप्लीमेंट्री बुक है वहाँ से नॉमेनक्लेचर के क्वेश्चंस करना शुरू कर दो। पर फॉर द टाइम बीइंग अभी इतने क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लो ताकि नॉमेनक्लेचर में हमारे मार्क्स पक्के हो जाए, फिर हम बाकी पोर्शन में मार्क्स अपने पक्के करेंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट क्लास के अंदर मैं पहले ये वाले क्वेश्चंस डिस्कस करूंगी जो होमवर्क के हैं, और फिर नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे which is valence bond theory, another very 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 interesting topic, ठीक है। सो ये होमवर्क के क्वेश्चन करके आना, जरूर करके आना, and I will see you in the next class. Thank you so much guys, bye bye, take care.